Hello everybody, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं हूं आपकी अपनी अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर। सो, इतनी अच्छी बात से, इतने अच्छे दिन से चलिए शुरुआत करते हैं हमारी फ्लेमिंगो बुक के न्यू चैप्टर से, जो कि है lost spring stories of stolen childhood by Anees Jung. अब ये जो चैप्टर है, पहले तो मैं आपको, आपके सामने इसका टाइटल जो है वो आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि lost spring का मतलब क्या है। स्प्रिंग का मतलब होता है स्प्रिंग सीजन। इस सीज़न में नए नए फ्लावर्स ब्लूम होते हैं, अच्छे अच्छे ट्रीज़ में न्यू लीव्स आती हैं, नए फ्लावर्स ब्लूम होते हैं। तो बेसिकली स्प्रिंग को यहाँ पर समझाया गया है एज अ चाइल्डहुड। जैसे एक बच्चे की लाइफ में बच्चा धीरे धीरे ग्रो होता है, ब्लूम करता है, खिलता है, ग्रो करता है, उसका ओवरऑल डेवलपमेंट होता है, उससे यहाँ पे बोला गया है। सो स्प्रिंग का मतलब यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया एज चाइल्डहुड, किसी बच्चे का बचपना। और lost spring का मतलब ये है कि किसी बच्चे का बचपना कहीं खो गया, लॉस्ट हो गया, घूम गया कहीं। तो बेसिकली इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं दो स्टोरीज। ये चैप्टर मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट पार्ट में हम फर्स्ट स्टोरी कवर करेंगे इस चैप्टर की, और सेकंड पार्ट में हम चैप्टर की सेकंड स्टोरी कवर करेंगे। सो, ये जो चैप्टर है बेसिकली किस बारे में है ये मैं आपको पहले बताती हूँ। एंड उससे पहले हम ऑथर के बारे में पढ़ेंगे कि ऑथर कौन है एंड ऑथर के माइंड में ऐसे क्या व्यूज थे जो उन्होंने इस चैप्टर को लिखा। सो एनीज जंग इस चैप्टर की ऑथर हैं। She was born in 1964 और कहाँ बॉर्न हुई थी? Rourkela and spent her childhood and adolescence in Hyderabad. तो उन्होंने अपना बचपना एंड एडोलेसेंस यानी कि अपनी यंग एज जो है उन्होंने वो अपनी एडोलेसेंसी की जो एज है वो उन्होंने कहाँ स्पेंड करी? हैदराबाद में स्पेंड करी है। Okay, She received her education in Hyderabad in the United States of America. तो उन्होंने उनकी एजुकेशन कहाँ से कंप्लीट हुई? थोड़ी एजुकेशन उनकी हैदराबाद से कंप्लीट हुई और थोड़ी एजुकेशन उन्होंने USA, United States of America में अपनी कंप्लीट करी है। Her parents were both writers और इनके पेरेंट्स मदर एंड फादर दोनों ही राइटर्स थे यानी लेखक थे। Anees Jung began her career as a writer in India. Exactly अपने पेरेंट्स की तरह भी एनीज जंग ने अपना career as a writer, as a लेखिका के रूप में स्टार्ट किया और इंडिया में ही उन्होंने अपनी राइटिंग स्किल्स स्टार्ट कर दी। She has been an editor and columnist and columnist for many major newspapers in India and abroad. तो वो बहुत सारे न्यूज़पेपर्स की क्या रह चुकी है, एडिटर रह चुकी है और बहुत सारी मैगजीन में जैसे कॉलम्स आते हैं तो वो कॉलमनिस्ट भी रह चुकी है कई सारे न्यूज़पेपर्स और मैगजीन्स की, इंडिया में एज वेल एज अब्रॉड यानी इंडिया के बाहर भी। And her authored several books and she has also authored several books यानी कई सारी किताबें उन्होंने लिखी हैं। The following is an excerpt from her book titled Lost Spring Stories of Stolen Childhood. तो ये जो चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं, छोटा सा एक्सर्प्ट है, छोटा सा पोर्शन है, छोटा सा पार्ट है जो हम एज अ होल हमारे क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में पढ़ेंगे।
Introduction of the chapter. So मैं बेसिकली आपको चैप्टर का इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। इस चैप्टर में दो स्टोरीज हैं। एक स्टोरी है एक रैग पिकर की जिसका नाम है साहिब आलम, और दूसरी स्टोरी है मुकेश की जो कि है एक बैंगल मेकर। वो, वो और उसकी फैमिली जो है बैंगल्स, चूड़ियाँ बनाने के बिजनेस में सदियों से, जनरेशन से इन्वॉल्व है। तो सबसे पहले मैं आपको साहिब आलम की जो हमारी फर्स्ट स्टोरी है, एक रैग पिकर बॉय यानी कूड़ा बीनने वाला, कचरा बीनने वाला लड़का, उसकी स्टोरी बताती हूँ। तो साहिब आलम जो है एक कचरा बीनने वाला लड़का है और वो हमेशा क्या ढूंढता है कचरे में? गोल्ड। अब गोल्ड का मतलब यहाँ पे सोना नहीं है, गोल्ड का मतलब जो चीज़ हमारे लिए गोल्ड है, प्रेशियस है, वो साहिब आलम के लिए कुछ और मायने रखती है। यानी साहिब आलम एक कूड़ा बीनने वाला बहुत गरीब बच्चा है जिसके दिमाग में सारा दिन क्या, क्या बात बैठी हुई है कि मैं कचरा ढूंढूंगा और इसमें से मेरी सारी ज़रूरत की चीज़ें मिलेंगी। हमारी ज़रूरत की चीज़ें, हमारे लिए प्रेशियस चीज़ें जो होती हैं वो होता है गोल्ड, डायमंड, ये सारे precious stones for example. And ये जो बच्चा है साहिब आलम, इसके लिए गोल्ड क्या है? इसके लिए गोल्ड वो सारी ज़रूरत की चीज़ें जो कूड़ा बीनते वक्त यानी कचरा छांटते वक्त जो कोई निकला है। फॉर एग्जांपल किसी ने यूज़ करे हुए जूते फेंक दिए, किसी ने यूज़ करे हुई कोई खाने की चीज़ फेंक दी, आधी अधूरी कोई चीज़ फेंक दी यूज़ करके, वो साहिब आलम की तरह एक गोल्ड की तरह है। तो वो अपनी इच्छाएं, अपनी ज़रूरतें कहाँ से पूरी करता है? कचरा बीनने के बाद और कचरा बीनने के इस जॉब से। साहिब आलम बेसिकली ढाका से है। Dhaka is a capital of our neighbouring country Bangladesh. वो वहाँ से आया हुआ है एंड वहाँ पे उसकी मदर उसको बताती है कि हमारे घर उजड़ गए थे स्टॉर्म की वजह से, बाढ़ की वजह से। तो वो लोग शिफ्ट होकर कहाँ आ गए? वो लोग शिफ्ट होकर दिल्ली में ही एक लोकेलिटी है, दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में, दिल्ली के आउटर एरिया में, जो कि है सीमापुरी। ये सारे रैग पिकर्स जो हैं वहीं पर रहते हैं एंड यहाँ पे साहिब आलम की भी फैमिली वहीं रहती है। सो जो राइटर है, हमारी राइटर एनीस जंग, वो एक दिन ऐसे ही मिल जाती हैं एक बार साहिब आलम से और उससे पूछती है कि तुम ये काम क्यों करते हो, स्कूल क्यों नहीं जाते? तो साहिब बताता है कि हमारी लोकेलिटी में, हमारे स्लम का जो एरिया है, जो झुग्गियों का एरिया है, यहाँ पे कोई स्कूल है ही नहीं। तो ऐसे ही मजाक में जो ऑथर है उन्होंने बोल दिया साहिब से कि अगर मैं स्कूल बनाऊंगी तो क्या तुम आओगे? और साहिब बहुत खुश होकर कहता है कि हाँ मैं आऊँगा। जब कुछ दिनों बाद जो एनीस जंग, हमारी जो ऑथर है, फिर से जाती है उस लोकेलिटी में और साहिब उनको देखकर भागते हुए आता है और कहता है आपने स्कूल बना लिया। तो यहाँ पर जो ऑथर है बहुत अशेम्ड फील कर रही हैं और बहुत एम्बैरेस्ड फील कर रही हैं कि वो उन्होंने एक ऐसा प्रॉमिस कर दिया एक छोटे बच्चे से जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था। उन्होंने तो मजाक में बोल दिया, लेकिन उन उन्होंने ये नहीं सोचा कि हो सकता है मैंने जो प्रॉमिस करा है बच्चे से, इससे बच्चे ने शायद कुछ ड्रीम्स देखना स्टार्ट कर दियो। तो फिर उन्होंने ये चीज़ सोची कि इन बच्चों से, इन गरीब रैग पिकर से आए दिन हर रोज़ कितने ही लोग आते हैं, इस तरीके के झूठे वादे करके चले जाते हैं, तो शायद मैंने भी मजाक मस्ती में या ऐसे ही बिना सोचे समझे जो एक वादा कर लिया था साहिब से, वो उसके लिए शायद कुछ फ़र्क ही ना पड़े उसे। क्यों? क्योंकि उससे रोज़ कई लोग इस तरह से आके जो है क्या करते हैं, प्रॉमिसेस कर जाते हैं। फिर एक दिन फाइनली एनीज जंग ने देखा कि साहिब आलम ने अपना रैग का जो बैग है, यानी कूड़ा बीनने वाला बैग जो अपने शोल्डर पे कैरी करता है, वो कैरी नहीं किया हुआ था और उसके हाथ में एक स्टील का कैनिस्टर यानी स्टील का एक बर्तन था जिसमें टी या चाय वगैरह बनाई जाती है। तो उन्होंने देखा कि अब उसके हाथ में वो रैग पिकर वाला बैग नहीं है और स्टील का कैनिस्टर या स्टील का कंटेनर है जिसे उठाकर वो एक टी स्टॉल की तरफ जा रहा था। तो साहिब बताता है उन्हें कि मेरी जॉब जो है, मेरी नौकरी है, एक टी स्टॉल पर लग गई और यहाँ पर मुझे एट हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ मिलता है और साथ में मुझे मील्स यानी एक दो वक्त का खाना भी मिलता है। यहाँ पर ऑथर को बहुत बुरा लगता है और फील करती है कि इन बच्चों का जो ज़िंदगी है वो चाइल्ड लेबर में गुजर गई है। चाइल्ड लेबर यानी कि जो 14 इयर्स से कम बच्चे होते हैं वो जब पढ़ाई लिखाई नहीं करते, उनका ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं होता, वो अच्छे क्लीन एनवायरनमेंट में नहीं रह पाते और इस तरीके के काम काज में उनकी ज़िंदगी बीत जाती है क्योंकि वो बहुत पुअर हैं और पॉवर्टी यानी गरीबी की वजह से उनको ये मजबूरन या फिर फोर्स करवा के उनसे क्या कराया जाता है, चाइल्ड लेबर कराया जाता है, यानी कि मजदूरी कराई जाती है, बाल मजदूरी कराई जाती है। इससे इनका फ्यूचर ख़त्म हो जाता है। तो अब जो साहिब था उसका जो बैग था रैग पिक करने का, कचरा पिक करने का, मेरे ख्याल से वो इतना भारी नहीं होगा जितना भारी उसको वो स्टील कैनिस्टर लग रहा था, क्योंकि जो बैग था वो उसका खुद का था, वो केयरफ्री था, वो मज़े मज़े में रहता था, अपने हंसी खुशी अपना बचपन बिताता था। लेकिन अब वो किसी के अंडर काम कर रहा है और जो स्टील का कंटेनर है वो भी अब उसका नहीं है, किसी और का है। और अब उसका जो बचपन है मेरे ख्याल से वो ख़त्म हो गया है एंड वो अपने बोझ बोझ में फंस गया है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के, पैसा कमा के देने की अपनी फैमिली को रिस्पॉन्सिबिलिटी में दब गया है चाइल्ड लेबर की वजह से। So this was all about our first story. अब जो हमारी सेकंड स्टोरी होती है हम वो हमारे सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम फर्स्ट पार्ट में हमारी फर्स्ट स्टोरी जो साहिब आलम की स्टोरी है वो कवर करें थे। तो मैं आपको सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। The author tells us stocks of her interactions with children from deprived backgrounds. तो ऑथर इस चैप्टर में चाहे स्टोरी नंबर वन हो साहिब आलम की या स्टोरी नंबर टू हो मुकेश जो कि एक बैंगल मेकर, चूड़ियाँ बनाने के बिजनेस में इन्वॉल्व है, इनसे पूरा जो इंटरेक्शन होता है हमारी ऑथर का वो इस चैप्टर में मेंशन किया है उन्होंने, पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है। और डिप्राइव्ड बैकग्राउंड्स यानी कि बहुत गरीब फैमिली से ये बच्चे बिलोंग करते हैं।
She describes their poor condition and life in an interesting manner. तो वो उनकी पुअर कंडीशन यानी कि जो उनकी गरीबी वाली ज़िंदगी है उसको बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से डिस्क्राइब करती हैं इस पूरे चैप्टर में। The story touches the reader and is thought provoking. ये जो स्टोरी जब हम पढ़ेंगे तो हमें वो कहीं ना कहीं टच करेगी, हमें कहीं ना कहीं बुरा लगेगा इन बच्चों के लिए और इस सोसाइटी में जितने भी गरीब बच्चे हैं जो कि पढ़ लिख नहीं पा रहे हैं और चाइल्ड लेबर और पॉवर्टी के जाल में जकड़ चुके हैं, उनके लिए हमें बहुत बुरा लगेगा। एंड इज थॉट प्रोवोकिंग, यानी हम सब जो रीडर्स इस चैप्टर को रीड कर रहे हैं, इन स्टोरीज को रीड करेंगे, हम सोचने पे मजबूर हो जाएं कि आखिर हम ऐसा क्या करें कि इनकी मदद हो जाए, या आखिर गवर्नमेंट ऐसे क्या इनिशिएटिव्स ले, स्टेप्स ले ताकि इन बच्चों की लाइफ जो है इम्प्रूव हो जाए और ये लोग एजुकेशन की राह पे मुड़ जाएं। सो, हमारा जो फर्स्ट चैप हमारा जो चैप्टर की जो फर्स्ट स्टोरी है उसका नाम है sometimes I find a rupee in the garbage. So यहाँ से हमारी फर्स्ट स्टोरी का Explanation स्टार्ट होता है। जो टाइटल है sometimes I find a rupee in the garbage, इसका मतलब ये है कि कभी कभी एक रुपए का सिक्का मिल जाता है उसको कचरे के ढेर में। किसे? साहिब आलम नाम के रैग पिकर यानी कूड़ा बीनने वाले बच्चे को, कचरा बीनने वाले बच्चे को। तो ये एक रुपए भी इसके लिए एक गोल्ड के बराबर है और जब एक रुपए मिल जाता है तो उनकी भूख जो है, उनकी जो ग्रीड है कि और ढूंढें और कचरा बीने ताकि फिर से कुछ हमें एक रुपए का सिक्का या कोई यूजफुल चीज़ मिल जाए उनके हिसाब से, ये जो भूख है उनकी बढ़ती जाती है। सो बेसिकली इस ये सब पढ़ेंगे हम इस फर्स्ट स्टोरी में। So let's begin. Why do you do, do this? I ask Sahib, whom I encounter every morning, scrounging for gold in the garbage dumps of my neighborhood. Scrounging का मीनिंग क्या होता है? स्क्राउंजिंग का मतलब होता है सर्चिंग फॉर, ढूंढना। तो ये जो क्वेश्चन है why do you do this, कि तुम ये सब क्यों करते हो साहिब, ये कौन पूछ रहा है साहिब से? ये हमारी स्टोरी की जो ऑथर है एनीज जंग, वो पूछती है साहिब से, ये जो बच्चा है रैग पिकर उससे, कि तुम ये सब रैग पिकिंग, कचरा बीनने का काम तुम क्यों करते हो। और ये कब उन्होंने पूछा? जब हर सुबह साहिब उन्हें मिलता है उनके पास में, उनके पड़ोस में कचरा बीनते वक्त, तो उस वक्त जाकर एनीज जंग ने उनसे ये पूछा। Sahib left his home, home long ago. She amidst set amidst the green fields of Dhaka, his home is not even a distant memory. तो वो बता रहे कि साहिब ने अपना घर बहुत पहले छोड़ दिया था और उसका घर कहाँ था? ढाका में। और ढाका क्या है? बांग्लादेश का कैपिटल है और बांग्लादेश हमारी इंडिया की नेबरिंग कंट्री है। तो उसने अपना घर कई सालों पहले छोड़ दिया था और उससे अब अपनी मेमोरी में दूर दूर तक अपने पुराने घर ढाका में जो घर था उनका याद नहीं है कि वो घर कैसा था और वो लोग वहाँ कैसे रहते थे। और उसका घर जो था वो कहाँ था? अमिड्स्ट, यानी अमिड्स्ट यानी कि इन द मिडल ऑफ, एक सुंदर से ग्रीन फील्ड्स में, मतलब हरे भरे फील्ड्स के बीच में उनका घर था, एक छोटा सा हट हुआ होगा, तो वहां पर उसका घर था। किसका? साहिब का। तो यहाँ पर हम क्या समझाना चाह रहे हैं यहाँ चैप्टर के थ्रू कि साहिब आया कहाँ से था, where from he from where he was originated.
There were many storms that swept away their fields and homes, his mother tells him. तो साहिब की मदर ने उसे बताया था कि उन लोगों ने ढाका क्यों छोड़ा। तो ढाका छोड़ने का रीज़न ये बताया था उन्होंने साहिब को कि वहाँ पर बहुत स्टॉर्म्स, बहुत तूफान, बारिश, आंधी आ गई थी, जिस वजह से उनके छोटे छोटे घर तबाह हो गए, उड़ गए, डैमेज हो गए, जिस वजह से वो लोग यहाँ शिफ्ट होकर आ गए। कहाँ? दिल्ली के पास सीमापुरी में। That's why they left. और इसी वजह से, क्योंकि वहाँ हमेशा बाढ़ आती रहती है, वहाँ पे हमेशा स्टॉर्म्स आते रहते हैं, इसलिए फाइनली उन्होंने उस जगह ढाका को छोड़ दिया। Looking for gold in the big city where he lives now. Looking for gold, looking for gold का मतलब है रैग पिकिंग का काम करना, कचरा कचरा बीनने का काम करना है। ये लोग इस तरफ आ गए, ये बड़ी सिटी में आ गए। Which is this big city? Delhi. और दिल्ली में ही एक लोकेलिटी है, उसके दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में जो है सीमापुरी। इस तरीके से कचरा बीनने का जो एरिया है सीमापुरी में, वो कुछ ऐसा दिखता है। तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि लुकिंग फॉर गोल्ड का मतलब यानी यहाँ पर वो कचरा बीनने के लिए और कचरे में से अपनी कुछ ज़रूरत की चीज़ें ढूंढने के लिए वो लोग यहाँ पर आ गए। अब सोचिए आप कितनी बड़ी आयरनी है कि वो लोग एक मुसीबत ढाका में से निकले, स्टॉर्म्स में से निकले, अपनी कुछ लाइफ को बेटर बनाने के लिए दिल्ली में, और यहाँ पर भी आके कहाँ फंस गए? रैग पिकिंग के काम में, यानी कि कचरा बीनने के काम में। उनकी पूरी फैमिली, उनके बच्चे, खुद साहिब, सब इसी काम में इन्वॉल्व रहते हैं। I have nothing else to do, he mutters, looking away. तो जैसे ही ऑथर ने उसको पूछा कि तुम ये कचरा बीनने का काम क्यों करते हो, तो उसने रिप्लाई क्या दिया ऑथर को? I have nothing else to do, मेरे पास कुछ और काम करने के लिए है ही नहीं, इसीलिए मैं कचरा बीनने का काम करता हूँ। और ऐसा वो मटर करता है, यानी बहुत धीरे से आवाज़ में इधर उधर देखकर बोलता है। Go to school, I say glibly. Glibly यानी स्पीकिंग और spoken in an confident way but without careful thought of और ऑनेस्टली। तो ऑथर उसको क्या बोलती है? गो टू स्कूल, और इस तरीके से इसने कॉन्फिडेंस से बोलती है कि तुम स्कूल जाओ, जबकि उन्हें पता है कि ये प्रैक्टिकली शायद पॉसिबल नहीं है because these people are very poor. There is no school, sorry, realising immediately how hollow the advice must sound. Hollow का मतलब मीनिंगलेस। तो उन्होंने जैसे ही उसको बोला कि स्कूल जाओ तुम, उसी वक्त उन्होंने रियलाइज किया कि ये जो एडवाइस, ये जो सजेशन मैं दे रही हूँ साहिब को, ये कितना हॉलो है, यानी कितना मीनिंगलेस, इसका कोई मतलब नहीं निकल रहा, क्योंकि ना तो इनकी लोकेलिटी में कोई अच्छा स्कूल है और ना ही इनके पास इतने अच्छे पैसे, इतने पैसे हैं कि ये लोग कोई अच्छे स्कूल में जाना अफोर्ड कर पाएँ।
फिर साहिब क्या बोलता है, there is no school in my neighbourhood, मेरे आस पास कोई स्कूल ही नहीं है। When they built one I will go. फिर वो बोलता है अगर कोई स्कूल कोई आके बनाता है तो मैं जाऊंगा। If I start a school will you come? तो ऑथर पूछती है साहिब से कि अगर मैं कोई स्कूल स्टार्ट करती हूँ तुम्हारी लोकेलिटी में, तुम्हारे नेबरहुड में, तो क्या तुम आओगे? आई आस्क हाफ जोकिंगली। और ये जो उन्होंने ऑथर ने पूछा वो हाफ जोकिंगली पूछा, यानी कि मस्ती मजाक में पूछ लिया, केयर फ्री वे में पूछा उन्होंने, इतना सीरियसली उन्होंने इस चीज़ को उससे नहीं पूछा। Yes he says smiling broadly. Smiling broadly यानी कि बहुत बड़ी सी स्माइल देते हुए, खुश होते हुए साहिब बोलता है हाँ यस मैं ज़रूर आऊँगा अगर आप यहाँ पे एक स्कूल बनाएंगी। A few days later I see him returning up to me. Is your school ready? It takes longer to build a school, I say, embarrassed at having made a promise that was not meant. Embarrassed का मतलब क्या होता है? फीलिंग अशेम्ड, जब अपने ऊपर आपको शर्म आती है। तो कुछ दिन बाद जब ऑथर वापस साहिब की लोकेलिटी में गई तो साहिब ने उनको देखकर उनकी तरफ भागते हुए आया और कहता है कि आपका स्कूल रेडी है, क्या आपने स्कूल बनवा लिया? तो ऑथर क्या बोलती है कि स्कूल बनाने में it takes a long time, बहुत टाइम लगता है। और ये बोलते वक्त ऑथर को बहुत अशेम्ड फील हुआ अपने बारे में, बहुत शर्म फील हुई अपने बारे में कि मैंने एक ऐसा प्रॉमिस कर दिया एक छोटे से बच्चे से जो मुझे पता है कि मैं कर ही नहीं सकती और जो प्रैक्टिकली मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। और देखो मेरे झूठे प्रॉमिस की वजह से उस छोटे से बच्चे की आंखों में उम्मीद, होप है कि शायद स्कूल बन जाएगा और मैं स्कूल जाऊंगा। But promises like mine abound in every corner of this bleak world. Abound का मीनिंग क्या करता है? एग्जिस्ट इन लार्ज नंबर्स, यानी जो चीज़ बहुत नंबर्स में एग्जिस्ट करती है। ब्लीक का मतलब क्या होता है? एम्प्टी, खाली। और ऑथर ने रियलाइज किया कि जैसा अबाउंड, जैसा प्रॉमिस मैंने किया और अबाउंड प्रॉमिस मैंने किया है ऑथर से, यानी इस तरीके जो के जो प्रॉमिसेस होते हैं, म-, मैंने जो किया, इस तरीके के बहुत सारे लोग आते हैं और इन बच्चों से बहुत ढेर सारे इस तरीके के प्रॉमिस करके जाते हैं कि तुम्हारे लिए हम यहाँ स्कूल बनाएंगे, यहाँ पार्क बनेगा, यहाँ पे बहुत अच्छा हॉस्पिटल बनेगा तुम्हारे लिए, तुम लोग के लिए रोड साफ करवा जाएंगे, और कभी वो प्रॉमिसेस पूरे ही नहीं करते इस ब्लीक वर्ल्ड में, यानी कि इस खाली दुनिया में, इस बच्चों, इन बच्चों की इस एम्प्टी वर्ल्ड में इस तरीके के बहुत सारे प्रॉमिसेस आए दिन लोग आते हैं और करके चले जाते हैं और शायद कभी पूरे नहीं करते। After months of knowing him, I asked him, asked him his name. Sahib Alam, he announces. तो अब ऑथर जो है वो साहिब को कई दिनों से जानती है और फाइनली उन्होंने आज उससे उसका पूरा नाम पूछा और वो अनाउंस करता है अपना नाम बहुत प्राउडली, साहिब आलम। क्या है उसका नाम पूरा? साहिब आलम।
He does not know what it means. If he knew its meaning, Lord of the universe, he would have a hard time believing it. तो ऑथर यहाँ पे बोलती हैं कि उसने अपना नाम इतनी प्राउडली अनाउंस किया साहिब आलम, पर उस बच्चे को अपने नाम का मीनिंग नहीं पता था, क्योंकि अगर वो उसे अपने नाम का मीनिंग पता होता तो वो अपनी कंडीशन और अपने नाम को कभी मैच नहीं कर पाता और बिलीव ही नहीं कर पाता कि जो मेरा नाम है मैं रियलिटी में वैसा हूँ ही नहीं। और उसके नाम का मीनिंग क्या था? लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, इस पूरी यूनिवर्स, इस पूरी दुनिया का लॉर्ड, भगवान, जो शायद सबको रूल करता है। तो वो उसका जो नाम का मीनिंग था उसकी पर्सनालिटी और उसकी रियल लाइफ कंडीशन से बिल्कुल मैच नहीं करी थी, क्योंकि वो एक कूड़ा बीनने वाला था और लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स से उसका बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहा था। Unaware of what his name represents, he roams in the streets with his friends, an army of barefoot boys who appear like in the morning birds and disappear at the noon. तो वो उसे अपने साहिब को अपने नाम का मीनिंग पता नहीं है और वो इस तरीके से अपने दोस्तों के साथ बेयरफुट यानी कि नंगे पैर, बिना कुछ पैरों में शूज या स्लिपर्स पहने हुए, वो लोग अपने घरों से सुबह सुबह निकलते हैं कचरा बीनने के लिए और नून यानी कि दिन के 12 बजे तक गायब हो जाते हैं, यानी कि अपने घरों में वापस चले जाते हैं। तो सुबह से ये जो बच्चों की गैंग है, ये जो बच्चों की टोली है साहिब और उसके फ्रेंड्स की, ये नंगे पैर निकलते हैं अपने घरों से और मॉर्निंग बर्ड्स यानी अर्ली इन द मॉर्निंग ये लोग निकलते हैं कूड़ा कचरा बीनने के लिए और दिन के 12 बजे तक गायब हो जाते हैं, यानी अपने घरों में चले जाते हैं या इधर उधर घूमने फिरने चले जाते हैं। Over the months I have come to recognize each of them. और अब कई महीने हो चुके हैं और इन सारे बच्चों को धीरे धीरे जो हमारी ऑथर है वो जानने लगी अब। Why aren't you wearing chappals? I ask one. तो एक बच्चे से जो हमारी ऑथर है उन्होंने पूछा कि why aren't you wearing chappals, तुम लोगों ने चप्पल क्यों नहीं पहनी हुई है? My mother did not bring them down from the shelf, he answer simply. तो उस बच्चे ने ऑथर को आंसर किया कि मेरे पास चप्पल तो है, लेकिन मेरी माँ ने मुझे शेल्फ में से, एक जो एरिया है जहाँ पे हम फुटवेयर्स रखते हैं वहाँ से शेल्फ में से निकाल के नहीं दिया, तो मैंने पहना भी नहीं। उसने सिंपली आंसर कर लिया ऐसा। Even if she did, he will throw them off, adds another who is wearing shoes that do not match. तो अब दूसरा बच्चा बोलता है कि अगर इसकी मम्मी इसको शेल्फ में से शूज निकाल कर भी दे देती तो ये पहनता नहीं, ये फेंक देता। ऐसा दूसरा बच्चा बोलता है। और वो बच्चा कैसा है, उसने शूज पहने, पर कैसे पहने, वो शूज जो मैच नहीं करते, यानी दोनों अलग अलग शूज पहने हुए उसने, एक पैर में दूसरी चप्पल है दूसरे पैर में दूसरी चप्पल पहनी उसने।
When I comment on it, he shuffles his feet and says nothing. तो जब ऑथर ने उस बच्चे से पूछा कि तुमने ये दोनों अलग-अलग पैरों में अलग-अलग चप्पलें क्यों पहनी है, सेम क्यों नहीं पहनी, तो वो अपने पैर शफल कर लेता है, यानी का यानी कि slides them over each other, यानी एक के पी एक पैर के पीछे एक पैर छुपा के ऐसे खड़े हो जाता है, क्योंकि वो थोड़ा सा शायद एम्बेरस हो गया था ऑथर के सामने, तो उसने अपने पैर छुपाने की कोशिश करी। तो यहाँ से हमें क्या समझ में आ रहा है कि साहिब आलम चप्पल पहनता नहीं है, उसका एक दूसरा फ्रेंड है जो कहता है कि मेरी मॉम ने मुझे शेल्फ से चप्पल उतार के नहीं दी इसलिए मैंने नहीं पहनी। तीसरा बच्चा क्या बोलता है कि मुझे शूज़ चाहिए, वो बोलता है I want shoes. एक तीसरा बच्चा है वो बोलता है मुझे शूज़ चाहिए। और ये जो दूसरा बच्चा है जिसकी मम्मी इसको शू अगर देती मैं शेल्फ से उतार के तो वो पहनता नहीं, उतार के फेंक देता। इन सब से हमें क्या समझ में आ रहा है? इन सबसे हमें ये समझ में आ रहा है कि जो तीसरा बच्चा था वो बोलता है I want shoes says a third boy who has never owned a pair all his life. तो तीसरा बच्चा बोलता है कि मैंने तो अपनी पूरी लाइफ में कभी शू पहना ही नहीं और मेरी इच्छा है, मेरी डिजायर है कि मैं एक बार शू खरीदूं। Travelling across the country I have seen children walking barefoot in cities on village roads. तो ऑथर यहाँ कहती कि मैंने पूरी दुनिया ट्रैवल किया है ऑलमोस्ट, एंड मैंने जब भी विलेज के, गांव के छोटे पुआ बच्चों को देखा है तो वो हमेशा बेयरफुट यानी बिना पैरों में चप्पल पहने ही इधर उधर घूमते हैं। तो ये लोग इतने गरीब होते हैं, इन सब का मतलब ये निकल रहा है यहाँ पे कि ये लोग इतने गरीब होते हैं कि इनके पास चप्पल्स तक अफोर्ड नहीं करने को होती। कचरा बीनते वक्त अगर इनको दो अलग अलग चप्पलें भी मिल जाती हैं तो ये लोग उसे ही पहनकर इस तरीके से खुश हो जाते हैं और उन प्राउड फील करते हैं कि एटलीस्ट चप्पल पहनने को तो आई। तो बेसिकली इन बच्चों ने एक्सेप्ट कर लिया, इनकी फैमिलीज ने एक्सेप्ट कर लिया कि हम पुअर हैं, हम लोग गरीब हैं और इतने गरीब हैं कि हमारा कुछ अच्छा नहीं हो सकता है। It is not lack of money but a tradition to stay barefoot is one explanation. तो ऑथर कहती हैं कि जब मैं इधर उधर ट्रैवल करती हूँ, लोगों को, बच्चों को देखती हूँ कि वो नंगे पैर इस तरीके से घूम रहे हैं और उनसे पूछती हूँ कि आप क्यों इस तरीके से नंगे पैर घूमते हैं, तो वो एक्सप्लेनेशन में बोलते हैं कि ऐसा नहीं कि हमारे पास पैसा नहीं है चप्पल खरीदने का, हम खरीद सकते हैं, लेकिन ये हमारा ट्रेडिशन है, ये हमारा रिवाज है, हमारा कल्चर ही है कि हम लोग नंगे पैर रहें। तो इन लोगों ने अपने गरीबों गरीबी को छुपाने का एक फालतू का एक एक्सक्यूज़ दे दिया है सामने कि हम लोगों का ये रिवाज है, हमको तो नंगे पैर ही रहते हैं, क्योंकि वो बेचारे इतने गरीब हैं, वो पैसे उनके पास है ही नहीं, वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते चप्पल खरीदना, तो इसलिए उन्होंने एक ऐसा एक्सक्यूज़ दे दिया है, रिवाज नाम की चीज़ को बीच में रख दिया ताकि बार बार कोई शायद उनसे क्वेश्चन ना करे और उनका और उनके बच्चों का माइंड सेट रहे कि हमारा रिवाज है नंगे पैर रहना, इसलिए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, और उनको उन, उनके अंदर आदत हो जाती है नंगे पैर रहने की।
I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. Excuse यानी कि कोई बहाना, a reason to justify a fault. किसी भी फालतू चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए जब आप कोई बहाना देते हो उसे हम एक्सक्यूज कहते हैं। परपेचुअल स्टेट ऑफ पॉवर्टी, इसका मतलब यह है never ending condition of being poor. तो यानी कि यहाँ पर ऑथर सोच रही है कि इन बेचारे लोगों की हालत वो है कि इन्हें पता है कि हमारी गरीबी कभी ख़त्म नहीं होने वाली, हम कितना भी काम कर लेंगे, कितना भी कूड़ा बीन लेंगे या कोई सा भी काम कर लेंगे, हमारी गरीबी ख़त्म नहीं होने वाली। इसलिए इन्होंने अपने चप्पल ना पहनने की बात को एक एक्सक्यूज़ दे दिया है कि ये हमारा रिवाज है कि हम बिना चप्पल के ही रहते हैं, ताकि उनका माइंड और उनके बच्चों का माइंड सेट हो जाए कि हम अब चप्पल नहीं पहन सकते और ना ही हम अफोर्ड कर सकते। I remember a story a man from Udupi once told me. As a young boy, he would go to school past an old temple where his father was a priest. तो साहिब की स्टोरी बताते बताते अब ऑथर हमें एक दूसरी स्टोरी का एग्जाम्पल दे रही है और वो बताती है कि मुझे याद है एक स्टोरी जो मुझे एक बॉय ने बताई थी, और वो बॉय कहाँ का था? उडुपी नाम की जगह था। अब उडुपी कहाँ है? ये हमारे इंडिया का मैप है और ये जो आप डार्क पोर्शन देख रहे हैं ये कर्नाटका स्टेट है। कर्नाटका स्टेट में एक छोटी सी जगह है उडुपी, यहाँ पर तो ये एक जगह उडुपी है। ओके, सो यहाँ पे ऑथर बताती है कि मुझे एक स्टोरी याद आ रही है एक बॉय की जो कि बहुत गरीब था और उडुपी नाम की जगह से बिलोंग करता था। वो जब भी सुबह स्कूल जाता था तो रास्ते में एक मंदिर पड़ता था और मंदिर में जो पुजारी थे, जो प्रीस्ट थे, वो उस बॉय के फादर थे, उसी के पापा वहाँ पे पुजारी थे। He would stop briefly at the temple and pray for a pair of shoes. 30 years later, I visited his town and the temple, which was now drowned in an air of desolation. Desolation का मतलब क्या होता है? The state of being empty, जो जगह बिल्कुल खाली हो जाती है, वीरान हो जाती है, उसे हम डेसोलेट बोलते हैं। तो वो आगे बताती हैं हमें ऑथर की वो जब बच्चा स्कूल जाता था सुबह तो रास्ते में एक मंदिर पड़ता था जहाँ पे पुजारी उसके फादर ही हुआ करते थे। तो स्कूल जाते वक्त वो शॉर्ट टाइम के लिए वहाँ रुकता था और भगवान से दिल से प्रेयर करता था कि भगवान मुझे एक पेयर शूज़ मिल जाए, यानी एक जोड़ी जूते या चप्पल मिल जाए ताकि मैं उसे पहन पाऊँ, क्योंकि बच्चा बहुत पुअर था और इसके पास जूते या चप्पल पहनने के लिए नहीं थे। तो आप सोचिए इतना छोटा सा बच्चा स्कूल जाते वक्त भगवान से क्या प्रेयर करता है। ये प्रेयर नहीं करता कि मैं पढ़ाई में बहुत बड़ा बन जाऊं, बड़ा आदमी बन जाऊं, नहीं, उसकी एक छोटी सी कामना है, छोटी सी इच्छा है कि भगवान मुझे एक बहुत अच्छा या एक नॉर्मल साइज जूतों का पैर मिल जाए पहनने को। उसके बाद ऑथर 30 साल के बाद वापस यहाँ पे विजिट करती है, इस टाउन में उडुपी में विजिट करती हैं और वो देखती हैं कि जो टेम्पल था वो बिल्कुल वीरान हो चुका था और जो पूरा शहर था अब it was drowned in the air of desolation, यानी पूरा शहर उडुपी बिल्कुल वीरान हो गया था, वहाँ कोई नहीं लोग रहता था और मोस्टली खाली रहता था, बहुत कम लोग वहाँ रहते थे।
In the backyard where lived the new priest, there were red and white plastic chairs. अब जो टेम्पल वहाँ पर पहले था उसके पीछे बैकयार्ड यानी घर का बैक का जो हिस्सा होता है वो, वहाँ पे अब एक नए प्रीस्ट रहते हैं। पहले वाला प्रीस्ट तो कहीं चले गए, जो ओडीपी वाले बॉय के फादर थे वो अब कहीं चले गए। वहाँ पर एक नए प्रीस्ट रहते हैं और वहाँ पे कुछ, अ, रेड और वाइट कलर की प्लास्टिक की चेयर्स रखी हुई हैं। A young boy dressed in a grey uniform wearing socks and shoes arrived panting and threw his school bag on a folding bed. Panting मतलब taking short and quick breaths, यानी जो बहुत थक जाते हैं और हाँफने लगते हैं उसे हम पैंटिंग कहते हैं। तो वहीं पर ऑथर देखती हैं कि स्कूल से एक बच्चा आता है ग्रे कलर का यूनिफॉर्म पहन के और बड़ा भारी सा इस तरीके से बैग लिया हुआ रहता है अपने बैग, बैग पे। फिर फाइनली वो अपना बैग उतारता है और एक फोल्डिंग बेड रखा हुआ था वहाँ पे, उस पर अपना बैग रखता है। और वो बहुत अच्छा, वो जो बच्चा है बहुत वेल ड्रेस्ड, उसने शूज़ पहने, सॉक्स पहने हुए हैं और वो बहुत हाँफते हुए आया है क्योंकि बहुत भारी बैग कैरी करके आया है स्कूल से। Looking at the boy, I remembered the prayer another boy had made to the goddess when he had finally got a pair of shoes. Let me never lose them. तो इस बच्चे को देखकर ऑथर को वो 30 साल पुराने बच्चे की याद आ जाती है जो स्कूल जाते वक्त हमेशा रुकता था वहां पर मंदिर पर और भगवान से प्रेयर करता था कि भगवान मुझे एक पेयर ऑफ शूज मिल जाए। और जब उसको मिल गए तो वो गॉडेस यानी माता रानी से प्रेयर करता था कि भगवान अब ये जूते मैं, मैं, मैं कभी खोऊं ना, ये हमेशा मेरे पास रहे। तो उसने हमेशा जूतों की प्रेयर करी, जूतों के लिए प्रेयर करी कि पहले मिल जाए और मिल गए तो ये भगवान मैं कभी खोऊं ना, इसे कभी गुम ना करूं, ये शूज हमेशा मेरे पास रहें। तो बेसिकली इस बच्चे को देख के ऑथर को उसी, इसी जगह के 30 साल पुराने एक पुजारी के उस बच्चे की याद आई जो हमेशा शूज के लिए प्रेयर करता था। और जो गॉडेस थी, जो भगवान थी, उन्होंने उसकी प्रेयर मान ली थी उस बच्चे की, उसको शूज दे दिए थे। Young boys like the son of the priest now wore shoes. अब गांव के जो बच्चे हैं वो 30 साल बाद अब जूते पहनना स्टार्ट कर दिए गए हैं और शायद अब वहाँ की जो सिचुएशन है वो बेटर हो गई, क्योंकि पहले वहाँ पे जो बच्चे थे वो जूते नहीं पहना करते थे और अब प्रीस्ट के जो बच्चे हैं वहाँ की जो कंडीशंस है बेटर हो गई हैं, सब शूज सॉक्स पहनने लग गए हैं। But many others like the rag pickers in my neighbourhood remain shoeless. तो अब ऑथर वापस साहिब की स्टोरी पर आती हैं और कहती हैं कि अभी भी कुछ ऐसे बच्चे हैं मेरे पड़ोस में जो रैग पिकिंग करते हैं, कचरा बीनने का काम करते हैं और शूलेस रहते हैं, यानी कि बिना शूज के रहते हैं। My acquaintance with the barefoot rag pickers leads me to the Seemapuri, a place on the periphery of Delhi, yet miles away from it metamorphically. तो एक्वेंटेंस यानी कि कांटेक्ट, किसी से छोटा मोटा जब कांटेक्ट हो जाता है, जान पहचान होती है, उसे हम हमारा एक्वेंटेंस कहते हैं। तो ऑथर कहती हैं कि अब जो मेरा एक्वेंटेंस है, यानी जो अब जिसको मैं थोड़ा बहुत जानने लग गई हूँ, जिस रैग पिकर बच्चे को, साहिब को, वो मुझे अब कहाँ लेकर आया? वो मुझे लेकर आया है सीमापुरी। ये एक प्लेस है दिल्ली के पेरीफेरी पे, यानी दिल्ली के आउटर एरिया पे। फॉर एग्जाम्पल अगर ये पूरा एरिया दिल्ली है तो ये जो आउटर एरिया जो है ये आपका सीमापुरी है। सो बेसिकली सीमापुरी वो जगह है जो दिल्ली का ही पार्ट है पर दिल्ली के आउटर एरिया में बिलोंग करता है। Yet miles away from it metaphorically, metaphorically यानी कि सिंबॉलिकली। यहाँ पर ऑथर ये बोलना चाहती हैं कि जो दिल्ली की, अ, जो बाउंड्री है, जो आउटर एरिया है, वहाँ पर सीमापुरी, और जो सीमापुरी है वो दिल्ली का ही पार्ट है, लेकिन सिंबॉलिकली सिर्फ सिंबल्स में, मैप्स में इधर उधर दिखता है, लेकिन उसको कोई दिल्ली जैसी बड़ी सिटी का अपना पार्ट नहीं मानता, बिल्कुल अलग ही उसको छोड़ दिया है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे सारे रैक पिकर्स रहते हैं और वहाँ पे जितने लोग हैं रैक पिकिंग यानी कचरा कूड़ा बीनने का काम करते हैं। तो सिंबॉलिकली मेटामॉर्फिकली का मतलब ये है कि है तो दिल्ली बहुत बड़ी, बहुत ग्रैंड सिटी है, इंडिया की कैपिटल है, लेकिन जो उसी का पार्ट है सीमापुरी, वो उसका पार्ट नहीं लगता, वो बिल्कुल अंडर डेवलप्ड है, एक तरीके से वेस्ट लैंड हो चुका है। Those who live here are squatters who came from Bangladesh back in 1971. Sahib's family is among them. तो यहाँ पर ऑथर बताती हैं कि जितने भी लोग इस वक्त सीमापुरी में रहते हैं वो सब स्क्वाटर्स हैं, यानी कि a person who unlawfully occupies an inhabited building और अनयूज्ड लैंड। तो ये सारे वो लोग हैं जो, जो 1971 में ढाका छोड़कर आ गए थे इंडिया में, दिल्ली के सीमापुरी जगह पे। और ये लोग ढाका छोड़ के क्यों आए थे? क्यों? क्योंकि वहाँ पर स्टॉर्म्स की वजह से इन लोगों के घर उजड़ गए थे। तो ये लोग वो बता रहे हैं कि यहाँ पे जो सीमापुरी नाम की जगह है, यहाँ पे कौन रहते हैं? स्क्वाटर्स रहते हैं, वो लोग रहते हैं जो 1971 में बांग्लादेश छोड़कर ढाका से आए थे और इन्होंने अब बिना किसी गवर्नमेंट परमिशन के बस ये खाली जगह दिखी और इस जगह पे कब्जा करके यहीं पे रहने लगे। और साहिब की फैमिली भी इन लोगों के, अ, लोगों लोग, इन लोगों में ही आती है जिन लोगों ने गवर्नमेंट की इस लैंड को अनलॉफुली कब्जा करके ऑक्यूपाई करके यहीं रहने लग गए। Seemapuri was then a wilderness. It still is, but it is no longer empty. Wilderness का मतलब क्या होता है? A wasteland. आप लोगों ने अगर साइंस में पढ़ा हो तो आपको पता चलेगा कि इस तरीके का एक वेस्टलैंड होता है। हर शहर का एक आउटस्कर्ट्स में एक वो एरिया होता है जहाँ पे पूरा कचरा कूड़ा डंप किया जाता है, वहीं पे उसको आगे प्रोसेस किया जाता है। तो बता रहे हैं कि जब 1971 की बात कि तब सीमापुरी नाम की जो जगह थी ये एक वेस्ट लैंड थी, यानी कि किसी कोई भी यहाँ पे नहीं रहता था, कचरा, अ, कचरे की जो गार्बेज की प्रोसेसिंग होती है सब यहीं पर होती थी। ये अब भी, अब भी ये वेस्ट लैंड ही है जब, अ, साहिब जैसे बहुत सारे लोग यहाँ पर रहते हैं, लेकिन बस फ़र्क इतना है कि तब ये खाली थी, उस वक्त ये कोई रहता नहीं था, और इतने साल बाद भी ये वेस्ट लैंड ही है, यहाँ पे कचरा कूड़ा यही सब भरा हुआ है, लेकिन बस अब फ़र्क ये है कि ये खाली नहीं है, यहाँ पे लोग रहते हैं। तो बेसिकली इस जगह की ये इस बात से समझाना चाहते हैं कि इस जगह की कोई प्रोग्रेस या कोई डेवलपमेंट नहीं हुई इतने सालों में, वैसी की वैसी ही। फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले लोग नहीं थे और अब लोग रह रहे हैं और वो भी यही काम कर रहे हैं।
In structures of mud with roofs of tin and tarpaulin devoid of sewage, drainage or running water live 10,000 rag pickers. तो बता रहे हैं कि सीमापुरी की जगह कैसी, यहाँ पे जो भी घर बने वो स्ट्रक्चर्स ऑफ मड है, यानी कि छोटे छोटे मिट्टी के घर बने हुए हैं यहाँ पर, विथ रूफ्स, और जो घर की जो छतें हैं वो टिन और टारपोलिन से बनी हुई है। टारपोलिन यानी कि हैवी ड्यूटी वाटरप्रूफ क्लॉथ, यानी कि उस कपड़े से ढकी हुई इन, इन मिट्टी के घरों की छत जिसमें पानी अंदर नहीं आ पाता है। यानी कि इससे पता चल रहा है कि कितनी एडवर्स कंडीशंस के घर हैं यहाँ के लोगों के। घर क्या, हट्स मतलब झुग्गियाँ। डिवॉइड यानी लैक ऑफ सीवेज फैसिलिटी, और यहाँ पे कोई सीवेज फैसिलिटी फ्लश करने की फैसिलिटी भी यहाँ पे ढंग से नहीं दी हुई है। ड्रेनेज और रनिंग वाटर, यहाँ पे अच्छा साफ सुथरा पानी, ड्रेनेज यानी कि गंदा पानी जाना और साफ पानी का आने का जो भी सिस्टम, जो भी पाइपलाइंस के थ्रू गवर्नमेंट बिल्टअप करती है किसी भी एरिया में, वो सब यहाँ नहीं है। और इतनी बुरी कंडीशन में दस हज़ार रैग पिकर्स, दस हज़ार कूड़े बीनने वाले लोग सीमापुरी में रहते हैं। They have lived here for more than 30 years without any identity, without permits, but with ration cards that get their names on voters list and enable them to buy grain. तो ये लोग सीमापुरी में कितने साल से रह रहे हैं? तीस साल से ज़्यादा हो चुका है इन लोगों को यहाँ रहते हुए, बिना किसी आइडेंटिटी के रहते हैं यहाँ पे, यानी इनके पास कोई आधार कार्ड नहीं है, कोई आइडेंटिटी कार्ड नहीं है, बस क्या है इनके पास कुछ परमिट्स हैं, यानी कुछ लीगल डॉक्यूमेंट्स छोटे मोटे हैं। आधार कार्ड भी नहीं होगा इनके पास, तो कोई आइडेंटिटी भी नहीं होती, सिर्फ कुछ लीगल छोटे मोटे डॉक्यूमेंट होंगे। सॉरी, विदाउट परमिट्स, यानी इनके पास परमिट्स भी नहीं है, तो ना ही इनके पास कोई आइडेंटिटी कार्ड है, ना ही इनके पास कोई परमिट्स है, यानी कोई आधार कार्ड, कोई लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं है कि हाँ ये जगह हमारी है और यहाँ पे झुग्गी झोपड़ी घर जो भी है वो हमारा है। इन लोगों के पास यहाँ पे कुछ नहीं है, सिर्फ क्या है, राशन कार्ड्स हैं। राशन कार्ड वो कार्ड होता है जो गवर्नमेंट देती है और जिसको दिखा के आपको बैड क्वालिटी का कैसा भी आपको अनाज दे दिया जाता है ताकि आपका घर चल जाए। और वो भी इनको गवर्नमेंट ने क्यों दिया है, ताकि अगर इनको खाना मिलेगा तो ये अनपढ़ या इलिटरेट लोग गवर्नमेंट के लोगों को क्या देंगे, मिनिस्टर्स को क्या देंगे, वोट डालेंगे और जिससे वो लोग जीत जाएं। तो गवर्नमेंट ने इनको राशन कार्ड और ये जगह सिर्फ अपने मतलब के लिए, अपने बेनिफिट के लिए देके रखी है ताकि ये लोग लोगों को खाना मिल जाए और गवर्नमेंट को इनसे प्रेशियस वोट्स मिल जाएं। Food is more important for survival than an identity. और इन लोगों के लिए खाना बहुत इंपॉर्टेंट है, फूड बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये लोग पेट भर खाना खा के रात को चैन से सो सकते हैं, ये इनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी आइडेंटिटी से। यानी इनको अपने लिए कोई आइडेंटिटी कार्ड, कोई आधार कार्ड, कोई लाइसेंस, कोई कोई जगह के डॉक्यूमेंट्स, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। इनको तो बस राशन कार्ड मिल जाए, खाना मिल जाए, बस। उसके बाद इनको कोई मतलब नहीं कि कंडीशन कैसी है, हम कैसे रह रहे हैं क्या। तो इन लोगों ने अपनी गरीबी को बहुत बुरी तरीके से एक्सेप्ट कर लिया है और माइंड्स में बिठा लिया है।
If at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here than in the fields that gave us no grain. Say a group of women in tattered saris when I asked them why they left their beautiful land of green fields and rivers. Tattered यानी कि तोन, फटी पुरानी। तो जब ऑथर कुछ वहाँ पे बैठी हुई लेडीज से जो कि फटी पुरानी गंदी सी ऐसी साड़ी पहन के बैठी होती हैं, उनसे पूछती हैं कि आप लोगों ने अपने ढाका के इतने ब्यूटीफुल फील्ड्स और इतनी अच्छी जगह को क्यों छोड़ा, क्यों उस जगह को छोड़ के यहाँ सीमापुरी में आके कचरा बीनने का काम कर रहे हो? तो वो कहते हैं कि हमें कोई मतलब नहीं है, वो बोलती हैं कि हमें कोई मतलब नहीं है कि हमारे पास ब्यूटीफुल फील्ड हो ना हो, हमारे पास तो बस अच्छे से खाना खाने के लिए हो और रात में जब सब जब हम सोने जाएं तो हमारा पेट भरा हो, हमारा पेट भूख से दर्द ना हो, यही हमारे लिए बहुत है। हमें ग्रीन फील्ड्स, हमें सुंदर जगह से कोई लेना देना नहीं है। ऑल्सो वो ये बोलती हैं कि जो जगह में हमको खाना मिलेगा हम वहीं रहेंगे, ना कि सुंदर जगह पे रहें और खाना ही ना मिले। तो ये सब वहाँ के लोगों की मेंटालिटी है जो कि ऑथर को पता चलती है। Wherever they find food, they pitch their tents that become transit homes. Transit homes यानी कि टेम्परेरी होम्स. तो इन लोगों को जहाँ पर भी जगह मिलती है कि इस जगह पे कुछ दिन अच्छा खाना मिलेगा, वो अपने टेम्परेरी होम्स यानी कि अपने ट्रांजिट यानी इधर से उधर शिफ्ट कर, करने वाले जो छोटी छोटी टेंट या झुग्गियाँ होती है वहीं पे पिच कर देते हैं, यानी तंबू गाड़ के वहीं पे रहने लग जाते हैं ताकि उन्हें खाना मिले। Children grow up in them, और इन्हीं टेम्परेरी होम से जो इधर से उधर शिफ्ट होते रहते हैं उनके बच्चे भी बड़े हो जाते हैं। बिकमिंग पार्टनर्स इन सर्वाइवल, जैसे उनके पेरेंट्स रैक पिकिंग का, कचरा बीनने का काम करते हैं, इनके बच्चे भी बढ़ती उम्र में अपने माँ बाप के साथ यही काम करना स्टार्ट कर देते हैं। And survival in Seemapuri means rag picking. और अगर आपको सीमापुरी नाम की जगह में सर्वाइव करना है, जिंदा रहना है, तो आपको रैग पिकिंग करनी पड़ेगी, यानी कचरा कूड़ा बीनने का काम करना पड़ेगा, क्योंकि इस जगह पे और कुछ नहीं, सिर्फ यही काम होता है। Through the years it has acquired the proportions of a fine art. तो वो कह रहे हैं कि अब इतने साल हो गए हैं यहाँ के लोगों को रैग पिकिंग का काम करते हुए कि अब तो उनके लिए रैग पिकिंग एक आर्ट हो गई है, एक कला हो गई है कि कौन कितना यूजफुल सामान निकाल सकता है, कौन कितना कचरे को बीन सकता है और उसमें से कोई थोड़ी बहुत यूजफुल वाली चीज़ अपने लिए निकाल सकता है। तो इनको तो ये करना अब आर्ट हो गई है, इनके लिए कला हो गई है इन लोगों के लिए। Garbage to them is gold, ये जो गार्बेज है वो इनके लिए गोल्ड है। आप सोचिए कितनी कॉन्ट्रास्टिंग स्टेटमेंट है कि गार्बेज इनके लिए गोल्ड हो गया है, कचरा इनके लिए सोने जब सोने बराबर हो गया है। हम लोगों के लिए सोना, चांदी, हीरा, मोती ये सब चीज़ें प्रेशियस होती हैं, लेकिन ये जो रैग पिकर्स है सीमापुरी के लिए, इनके लिए क्या प्रेशियस है, क्या कीमती है, जो कूड़ा बीनते वक्त कोई ज़रूरत की चीज़ इनके सामने आ जाए जो उनके काम आ जाएगी, वो उनके लिए गोल्ड बराबर है, यानी सोने के बराबर है।
It is their daily bread, a roof over their head, even it is a leaking roof. तो वो कह रहे हैं कि कचरा बीनने का जो काम है, रैग पिकिंग का जो ये प्रोफेशन, जो काम ये लोग कर रहे हैं, ये इनके लिए डेली ब्रेड है, यानी इसी से इनके घर में रोटी आता है, अनाज आता है और इनके सर पे जो छत है, जो घर है, वो इसी से आए हुए पैसे से है। भले ही वो छत एक लीकिंग छत क्यों ना हो, यानी उसमें से पानी ही क्यों ना उनके घरों में टपक रहा हो, पर फिर भी रैग पिकिंग के काम से ही उनके सब काम हो रहे हैं। But for a child it is even more. तो वो कह रहे हैं कि एक बच्चे के लिए रैग पिकिंग उससे भी ज़्यादा है। उनके पेरेंट्स के लिए रैग पिकिंग का मतलब क्या है? सर्वाइवल। पेरेंट्स के लिए रैग पिकिंग का मतलब है सर्वाइवल, यानी ज़िंदा रहना और खाना कैसे भी अपना इससे खरीद के मैनेज करके खाना। लेकिन बच्चों के लिए रैग पिकिंग का जो मीनिंग है, यानी कचरा बीनने का जो काम है, वो अलग है। I sometimes find a rupee, even a ten rupee note, Sahib says, his eyes lighting up. Lighting up यानी कि शो जॉय एंड हैप्पीनेस, खुशी से जब आंखें भर जाती हैं उसे हम लाइटिंग अप कहते हैं। तो साहिब बताता है ऑथर को कि कभी-कभी मुझे कचरे में से एक रुपए का सिक्का या कॉइन या कभी-कभी तो दस रुपए का नोट भी मिल जाता है। तो बच्चों के लिए क्या एक वंडर है, एक अजूबा जैसा है कि कचरा बीनते वक्त देखो हमें क्या-क्या मिला, एक रुपए का सिक्का मिल गया, दस का नोट मिल गया, दो अलग-अलग जूते मिल गए, दोनों अलग-अलग हमने पहन ली। तो ये सारी चीज़ें उनके लिए वो सारी इच्छाएं हैं, वो सारी ड्रीम्स हैं जो शायद वो कभी पूरा नहीं कर सकते, और कचरे में से वो निकल के निकली अगर वो चीज़ तो वो उनके लिए पूरी हो जाती है वो चीज़। When you can find a silver coin in a heap of garbage, you don't stop scrounging, for there is hope of finding more. तो ऑथर कहती हैं कि जब इन बच्चों को एक रुपए का सिक्का, कभी जूते, कभी दस का नोट, ये सब मिल जाता है, तो इनकी स्क्राउंजिंग यानी इनका कचरा बीनने का जो काम है वहाँ रुकता नहीं है, बल्कि और बढ़ जाता है इस होप में, इस उम्मीद में कि अब देखते हैं कि अब क्या यूजफुल चीज़ निकलेगी, अब क्या काम की चीज़ हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जो लोग घरों में सामान यूज़ करके कचरे में फेंक देते हैं, गार्बेज में फेंक देते हैं, वो चीज़ इनके लिए यूजफुल है, गोल्ड के समान है, यानी इतनी प्रेशियस होती है। It seems that for children, garbage has a meaning different from what it parents to, uh, from what it means to their parents. For the children, it is wrapped in wonder. For the elder, it is the means of survival. तो बोल रहे हैं कि जो बच्चों के पेरेंट्स हैं उसके लिए रैग पिकिंग का मीनिंग क्या है? सर्वाइवल, यानी इसी से ही ये लोग खाना बनाते हैं और घर में इनका घर चलता है। और बच्चों के लिए रैग पिकिंग का मतलब कोई वंडर है, कोई ऐसी चीज़, कोई अजूबा, कोई यूजफुल चीज़ जो गार्बेज में से निकल जाए। तो पेरेंट्स और बच्चों के लिए रैग पिकिंग के मीनिंग्स डिफरेंट हैं। One winter morning I see Sahib standing by the fenced gate of the neighbourhood club watching two young men dressed in white playing tennis. तो एक दूसरा इंसिडेंट बताती हैं ऑथर हमें जो साहिब के साथ ही उन्होंने देखा और एक्सपीरियंस किया। वो बताती हैं कि एक दिन सर्दियों की सुबह थी और मैंने साहिब को एक फेंस लगे हुए, ऐसे जाली लगे हुए, ऐसे स्टेडियम के बाहर इस तरीके से खड़े हुए देखा। वो बाहर से क्या दिख रहा था, ये सारे प्लेयर्स को देख रहा था अंदर जो वाइट कलर की ड्रेस में क्या खेल रहे थे, टेनिस खेल रहे थे।
I like the game, he hums, content to watch it standing behind the fence. तो उसने धीरे से क्या बोला कि मुझे ये आ, मुझे ये गेम जो है वो बहुत अच्छा लगता है। भले ही साहिब को पता भी नहीं कि ये कौन सा गेम है, क्या इस गेम को खेलने के रूल्स हैं, बस उसकी इच्छा है कि मैं बाहर से इस तरीके से खड़े हुए देखूं और वो कंटेंट है, यानी कि वो सेटिस्फाइड है कि वो फेंस यानी जाली के बाहर खड़े होकर लोगों को देख के ही खुश हो रहा है, क्योंकि अंदर जाके खेल नहीं सकता वो। I go inside when no one is around, he admits. तो वो ऑथर को बताता है कि कभी कभी जब कोई भी नहीं होता तो मैं चुपके से अंदर चले जाता हूँ, क्यों, और उस जगह का फील लेता हूँ, मुझे अच्छा लगता है वहाँ जाना। The gatekeeper lets me use the swing. और वो बताता है कि जो गेट कीपर है यानी कि जो वॉचमैन, जो गार्ड है, जो स्टेडियम के बाहर, ग्राउंड के बाहर जो बैठता है, वो मुझे वहाँ पे झूले झूलने भी देता है, स्विंग्स पे झूलने देता है। Sahib too is wearing tennis shoes that look strange over his discoloured shirt and shorts. तो साहिब ने भी क्या पहने हुए हैं, बहुत अजीब से फटे पुराने टेनिस शूज पहने हुए हैं जो कि बहुत अजीब और बहुत अलग, बिल्कुल ऑड जा रहे हैं, जो कि उसने गंदी सी और कलरलेस जो शर्ट और शॉर्ट्स पहनी हुई है उसके साथ बिल्कुल मैच नहीं कर रहे उसके shoes. Someone gave them to me, he says in the manner of an explanation. और ऑथर को वो एक्सप्लेन Explanation देते हैं कि मुझे जूते किसी ने दे दिए डोनेशन में या दान में। The fact that they are discarded shoes of some rich boy who perhaps refused to wear them because of a hole in one of them does not bother him. Discarded यानी thrown away, फेंके हुए। Bother यानी कि वरी, किसी भी बात की चिंता। तो वो बताता है कि किसी एक रिच बॉय के ये शूज़ हैं जिसने ये डिस्कार्ड कर दिए थे, फेंक दिए थे। क्यों? क्योंकि इसके एक किसी शू में एक होल था, एक छेद हो गया था। और मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इसमें होल या छेद है, मुझे तो बस इस बात की खुशी है कि मुझे टेनिस शूज़ मिल गए। सो, ए, एक एक गरीब बच्चे को जब जिसको शूज़ या चप्पल देखने को भी नहीं मिलती और उससे टेनिस शूज़ मिल गए तो उसे क्या फ़र्क पड़ेगा कि इसमें कोई होल है या ये थोड़ा सा ख़राब भी हो रहा है। तो for one who has walked barefoot even shoes with a hole is a dream come true. उसके लिए तो ये सपना पूरा होने वाली बात हो गई थी कि उससे तो शूज मिल गए। But the game he is watching so intently is out of his reach. जो गेम साहिब इतना इंटेंटली, इतना सीरियसली, इतना ध्यान से देख रहा था टेनिस का, ग्राउंड के बाहर खड़े होके, वो उसके आउट ऑफ रीच है, यानी कि वो ये गेम कभी नहीं खेल सकता, ना ही अंदर जा सकता है। This morning Sahib is on his way to the milk booth. और अब एक दूसरी मॉर्निंग का इंसिडेंस बता रही है हमें ऑथर कि आज सुबह ऑथर उनको साहिब उनको दिखा और कहाँ जाते हुए दिखा, मिल्क बूथ, यानी सांची हो गई, डेयरी हो गई, जहाँ पे सुबह सुबह दूध मिलता है या मिल्क सप्लाई होता है, वहाँ पे साहिब जा रहा था। In his hand is a steel canister, और उसके हाथ में क्या है, एक स्टील कैनिस्टर यानी एक स्टील का कंटेनर या एक बर्तन जिसमें मिल्क आप रखते हो।
I now work in a tea stall down the road, he says pointing in a distance. तो साहिब क्या बताता है ऑथर को कि मैं उधर इशारा करके बताता हूँ उस मिल्क बूथ पे कि मैं अब यहाँ पर एक टी स्टॉल पर काम करता हूँ, एक मिल्क बूथ पर काम करता हूँ। I am paid eight hundred rupees all my meals. तो वो बताता है कि मुझे इसके बदले आठ आठ सौ रुपये मिलते हैं महीने के और सारी मील्स यानी सारा दिन का खाना भी मुझे यहाँ पर मिलता है। Does he like the job I ask. तो ऑथर उससे पूछती है क्या तुम्हें ये जॉब अच्छा लग रहा है साहिब? His face I see has lost the carefree look. तो इस उसका साहिब का चेहरा देखकर ऑथर समझ में ऑथर को समझ में आता है कि उसके चेहरे से वो बचपन का जो भोलापन है, जो केयर फ्री लुक है, जिसको किसी की चिंता नहीं होती, जो अपने दोस्तों के साथ नंगे पैर भाग जाता था, कचरा बीनने, कूड़ा बीनने, अपनी लाइफ को एंजॉय करता था, खेलता कूदता मस्ती करता था, वो सब अब क्या हो गया है, लॉस्ट हो गया। उसके चेहरे से वो फीलिंग गायब हो गई है। The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over his shoulder. तो वो बताती हैं कि जो ये कचरे का, जो कूड़े का बैग था, रैग पिकिंग का जो बैग था, जो वो अपने शोल्डर पे कैरी करता था, जो कि इतना भारी होता था, वो उसको कितना लाइट लगता था। और जो स्टील कैनिस्टर जो कि एक छोटा सा बर्तन है, वो उसको अब क्या लग रहा है, बहुत हैवी लग रहा है। क्यों? क्योंकि जो बैग था वो उसका खुद का था, वो अपना खुद का मालिक था। और जो स्टील कैनिस्टर, जो स्टील का ही बर्तन है, वो किसी और का है, किसी के, किसी और ओनर के अंडर वो काम कर रहा है, तो वो अब अपना मर्ज, अपनी मर्जी का मालिक नहीं रहा। The bag was his, the canister belongs to the man who owns the tea shop. तो बैग उसका खुद का था और जो कैनिस्टर, जो स्टील का बर्तन था, वो उस इंसान का था, उस ओनर का था जिसका वो टी स्टॉल था। Sahib is no longer his own master. और, और अब साहिब अपना खुद का मास्टर, अपना खुद का मालिक नहीं रहा, वो किसी के अंडर काम करने लग गया। और इसी चाइल्ड लेबर की वजह से, इसी यानी इसी बाल मजदूरी की वजह से साहिब का बचपन अब ख़त्म हो गया। उसने बचपन में जब बच्चे पढ़ाई लिखाई करते हैं, मस्ती करते हैं, एंजॉय करते हैं, स्कूल जाते हैं, खेल खिलौनों से खेलते हैं, उसने अपने बचपन को ख़त्म कर दिया और किसी के चाय के स्टॉल पे, टी स्टॉल पे काम करने लग गया और अपने फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का बर्डन अपने शोल्डर्स पर ले लिया। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और बहुत मज़े में हूँ। और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर टू का सेकंड पार्ट, यानी कि चैप्टर टू के अंदर दो स्टोरीज थी, जिसमें से फर्स्ट स्टोरी हमने हमारे फर्स्ट पार्ट में कवर करी है और जो सेकंड स्टोरी है वो आज हम सेकंड पार्ट में कवर करेंगे। और स्टोरी का नाम है I want to drive a car, यानी कि मुझे एक कार ड्राइव करनी है। तो पहले तो मैं आपको इस छोटी सी स्टोरी का ओवरव्यू दे देती हूँ। ये जो स्टोरी है ये एक मुकेश नाम के छोटे से बच्चे की है जो कि फिरोजाबाद में रहता है। फिरोजाबाद एक छोटा सा गांव है, छोटा सा टाउन है इंडिया में ही।
यहाँ पे जो जो मुकेश है और जो उसकी फैमिली है, उसने जनरेशन से यानी पीढ़ियों से एक ही काम किया है जो कि है बैंगल मेकिंग, चूड़ियाँ बनाने का काम। और फिरोज़ाबाद में समझिए दुनिया की हर लेडी के लिए वहाँ पे समझिए बैंगल्स बनती है, इतनी बैंगल्स वहाँ पे बनती है। यहाँ पे वो बता रहे हैं कि जो ये छोटा सा बच्चा मुकेश है, इसको बैंगल मेकिंग के काम में कोई इंटरेस्ट ज़्यादा एज सच है नहीं। क्यों? क्योंकि इसने अपने टाउन में कार्स चलती हुई देखी और उसको कार्स में इंटरेस्ट है, तो उसको एक मोटर मैकेनिक बनना है। जब ऑथर, हमारी ऑथर जो एनीस जंग है, इससे मिलती हैं और पूछती हैं कि तुम प्लेन क्यों नहीं उड़ाना चाहते, तो वो एंड में कहता है, उसे शायद पता ही नहीं होता कि एरोप्लेन क्या है, क्योंकि फिरोज़ाबाद के ऊपर से शायद एक या दो प्लेन्स ही कभी फ्लाई होके गए होंगे, तो उसे प्लेन्स के बारे में पता नहीं है क्योंकि वो थोड़ा सा एम्बेरस्ड हो गया। तो वो फिर भी कहता है और डिटर्मिन्ड है, वो कहता है कि नहीं मुझे तो मोटर मैकेनिक ही बनना है। लेकिन फिर भी कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाती है जिस वजह से वो मोटर मैकेनिक बन नहीं पाता। क्यों? क्योंकि वो बहुत क्या होते हैं, पुअर होते हैं, पॉवर्टी पॉवर्टी स्ट्रिकन, यानी बहुत गरीबी गरीबी को फेस कर रही है उनकी फैमिली, तो जिस वजह से उनको बैंगल मेकिंग का ही काम करता है करना पड़ता है और उनकी पूरी फैमिली को बैंगल मेकिंग के अलावा और कोई काम नहीं आता। ऑल्सो जो मुकेश है वो वो और उसकी फैमिली में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी आई साइट लूज़ कर ली, यानी कि वो लोग ब्लाइंड हो गए, अंधे हो गए इस काम में, क्योंकि बैंगल मेकिंग जो कांच की चूड़ियाँ बनाने का काम होता है उसमें फर्नेसेस यानी भट्टी में काम करना पड़ता है और बैंगल को एक सर्कल शेप देना पड़ता है, जिस वजह से छोटे बचपन के ही बचपन में ही बच्चों को फर्नेसेस में भेज दिया जाता है और डे लाइट, दिन की जो सूरज की जो सन की ब्राइटनेस होती है उसको छोड़ के वो लोग एक डिम छोटे से डिंजी सेल्स जहाँ पे बहुत अंधेरा होता है और वो लोग छोटे छोटे बैंगल्स को बना रहे होते हैं, जिस वजह से उनकी आंखों पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है और वो बच्चे अपनी आईसाइट अडल्ट होने से पहले, 18 साल के होने से पहले ही खो बैठते हैं। और उनकी फैमिली में कई सारे ऐसे लोग हैं जो इस वजह से अपनी आईसाइट खो बैठते हैं। तो एक पुअर होना इस दुनिया में शायद कितना अभिशाप है, यानी कितना बड़ा आप समझिए जैसे किसी को सज़ा मिली हो। इस वजह से छोटे बच्चों को भी अपनी आई साइट तक होनी पड़ती है और अपने हेल्थ को स्टेक पर लगाना पड़ता है। सो, मुकेश के बारे में ये पूरा स्टोरी है कि वो एक ऐसा बच्चा है जिसके अंदर, जिसकी आंखों में एक ड्रीम है, एक सपना है कि इसको मोटर मैकेनिक बनना है और जो उसकी फैमिली जनरेशन से काम कर रही है बैंगल मेकिंग का, वो उसमें करने का इंटरेस्ट नहीं है। So let's begin with the explanation of the story कि क्या है स्टोरी में और कैसे इस बच्चे की स्टोरी हम सबको इंस्पायर कर सकती है, अगर कर रही है किसी तरीके से तो। Mukesh insist on being his own master. I will be a motor mechanic, he announces. तो जब ऑथर एनीस डंग उससे बात करती है कि तुम क्या बनना चाहते हो, तो वो बताता है कि मैं एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता हूँ, यानी किस तरीके का मैकेनिक जो कार्स को रिपेयर करे, टायर लगाए, ये सब। Do you know anything about cars, I ask. तो ऑथर उससे पूछती है कि तुम्हें कार्स के बारे में कुछ पता है जो तुम्हें मोटर मैकेनिक बनना है। I will learn to drive a car, he answers looking straight into my eyes. तो ऑथर की आईज में बिल्कुल कॉन्फिडेंस से देखते हुए वो बोलता है इस डिटर्मिनेशन से कि नहीं मुझे पता नहीं है, लेकिन मैं कार ड्राइव करना बिल्कुल सीख लूँगा। तो इससे ये पता चलता है कि जो मुकेश है वो बहुत ज़्यादा डिटर्मिन्ड है और मेहनत करने के लिए तैयार है कि नहीं मैं तो कार चलाना सीख लूँगा। His dream looks looms like a mirage amidst the dust of streets that fill this town, Firozabad, famous for bangles. तो जहाँ पर मुकेश और उसकी फैमिली रहते हैं, जिस जगह जिस टाउन में रहते हैं, उसका नाम है फिरोजाबाद, और पूरा फिरोजाबाद फेमस है बैंगल मेकिंग के लिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी बैंगल्स बनाई जाती हैं। तो जो इसका ड्रीम है मुकेश का एक मोटर मैकेनिक बनने का, वो क्या लगता है, एक मिराज लगता है। मिराज यानी कि seems that it will be true in the future but actually it will be not. और अमिड्स्ट मतलब इन द मिडल ऑफ। तो यहाँ पे ऑथर बताती हैं कि जो मुकेश का ड्रीम है कार मैकेनिक बनने का, वो फिरोजाबाद की धूल मिट्टी डस्ट से भरी हुई जगह में के बीच में एक मिराज जैसी दिखाई पड़ती है, यानी कि एक ऐसा सपना, एक ऐसा ड्रीम दिखाई पड़ता है जो कि लगता तो है कि हो जाएगा फ्यूचर में पूरा, लेकिन प्रैक्टिकली कभी पॉसिबल नहीं है कि वो एक मोटर मैकेनिक बन जाए। क्यों? क्योंकि उनके पास इतने पैसे ही नहीं है जो ये सब चीज़ें वो सीखें और करें। ऑल्सो उनकी फैमिली जनरेशन से बैंगल मेकिंग में ही है, तो उसे भी उसी में ही जाना पड़ेगा। It is the center of India's glass blowing industry where families have spent generations working around furnaces, welding glass, making bangles for the women in the land, it seems. तो वो बोल रहे हैं कि ये जो फिरोजाबाद है ये एक सेंटर है पूरे इंडिया का, जहाँ पे ये ग्लास की चूड़ियाँ बनाई जाती है, बैंगल्स बनाई जाती हैं, और मुकेश और उसकी फैमिली के जनरेशन यानी पीढ़ियों से लोग इसी बिजनेस में लगे हुए हैं। और उनका बिजनेस क्या है? फर्नेसेस, यानी कि इस तरीके के छोटे से रूम में जैसे लाइट के में वो लोग काम करते हैं, छोटा सा बल्ब जला के या एक कैंडल जला के, और आग में जहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट होती है, ये पूरा कमरा बहुत ज़्यादा वार्म, बहुत गर्म होता है, एंड उस वजह से इनको कांच को सर्कल शेप में लाने में इस तरीके से जोड़ना पड़ता है, जिसकी वजह से इनकी आंखों पे बहुत असर पड़ता है। वेल्डिंग यानी कि the process of joining glass pieces by heating them, तो कांच के टुकड़ों को हीट करके उसके पीसेस को जॉइन करके ऐसे बैंगल का सर्कल शेप देते हैं इस तरीके के फर्नेसेस या भट्टियों में। और ऐसा लगता है कि फिरोजाबाद में इतनी चूड़ियाँ बनती कि इस पूरी दुनिया में जितनी लेडीज़ हैं, जितनी वुमेन हैं, उन वो सब फिरोजाबाद की ही ग्लास बैंगल्स पहनती हैं। तो Mukesh family is among them, और मुकेश की फैमिली भी इसी बिजनेस में इन्वॉल्व है बैंगल मेकिंग की। None of them know that it's illegal for children like him to work in the glass furnace with high temperatures and dingy cells without air and light. Dingy यानी कि डार्क या डिम, जहाँ बहुत ज़्यादा अंधेरा होता है और बहुत कम लाइट होती है।
तो वो यहाँ पे ऑथर बता रही है कि मुकेश और उसकी फैमिली या फिरोजाबाद में जितने लोग जो बैंगल्स बनाते हैं उन्हें ये बात पता ही नहीं है कि ये इलीगल है, यानी कि लॉ के खिलाफ है, अगेंस्ट द लॉ है कि आप इतने छोटे बच्चों से इस तरीके के फर्नेसेस जहाँ पे इतना ज़्यादा टेम्परेचर होता है, जहाँ पे बच्चे जल सकते हैं, जहाँ पे इतना डिंजी इतना डार्क रूम होता है, जहाँ पे हॉट फर्नेसेस में बच्चों से काम कराया जाता है, ये इलीगल है, ये लॉ के खिलाफ है। ऑल्सो यहाँ पे कोई एयर नहीं है, कोई वेंटिलेशन नहीं है, कोई लाइट नहीं है, बहुत डार्क डिंजी छोटा सा सेल, छोटा सा सेल यानी बहुत छोटा सा कमरा है। That the law, if enforced, could get him and all those 20,000 children out of the hot furnace where they slog their daylight hours, often losing their brightness of their eyes. Slog का मतलब क्या है? Work hard. Daylight hours का मतलब क्या होता है? Hours of the day when there is sunlight. तो यहाँ पे ऑथर बोल रही हैं कि अगर लॉ इन्फोर्स करते हैं, अगर कोई कानून इन पे लगाया जाएगा सीरियसली, तो जो 20,000 बच्चे जो सारा दिन इन हॉट फर्नेसेस में काम कर रहे हैं और इतनी मेहनत कर रहे हैं बेचारे छोटे-छोटे बच्चे, जो दिन की लाइट में बाहर ना निकल के खेल नहीं रहे, पढ़ाई नहीं कर रहे और एक छोटे से डार्क सेल में बैठ के इतने अंधेरे में काम कर रहे हैं, और जिसकी वजह से उनकी आंखों की ब्राइटनेस चली जा रही है, यानी कि उनकी आईसाइट खत्म हो जा रही है, वो लोग ब्लाइंड हो जा रहे हैं। अगर कुछ लॉ इन्फोर्स हो गया तो ये 20,000 बच्चे बच जाएंगे और उनकी आंखों की रोशनी, जो उनकी लाइट है, आईसाइट है, वो जाने से बच जाएगी। Mukesh's eyes beam as he volunteers to take me home, which he proudly says is being rebuilt. Beam यानी कि शाइन ब्राइटली, खुशी से खिल उठना, और वॉलंटियर्स यानी कि freely offers to do something. तो यहाँ पे ऑथर बताती हैं कि मुकेश की आंखें बहुत खिल उठती हैं, बहुत लाइटन अप हो जाती हैं जब वो मुझे ऑफर करता है कि मैम आप चलो मेरे घर चलो, और मेरा तो घर अभी अभी रीबिल्ट हुआ है, यानी थोड़ा सा रेनोवेट हुआ है। तो वो अपने रेनोवेटेड छोटे से हट को, छोटे से घर को दिखाने के लिए ऑथर को कहाँ ले जाता है? अपने घर। कौन? Mukesh. We walk down stinking lanes choked with garbage. तो अब ये जो पूरा रास्ता है बाहर, बाहर जहाँ पे वहां पे खड़े होके वो लोग बात कर रहे होंगे ऑथर और मुकेश, वहां से लेके मुकेश के घर तक का जो पूरी जर्नी है, जो पूरा रास्ता है, वो ऑथर यहाँ पे एक्सप्लेन कर रही है। वो बताती हैं जब हम वॉक करना चालू किया हमने उसके घर की तरफ तो बहुत स्टिंकिंग लेन्स थी, यानी कि बहुत जो छोटी छोटी ऐसी पतली पतली गलियां थी जिसमें वो लोग चल के जा रहे थे अंदर, ये बहुत स्टिंकिंग लेन्स थी, यानी यहाँ पे बहुत स्मेल आ रही थी क्योंकि शायद वहाँ पे प्रॉपर ड्रेनेज और सीवेज सिस्टम नहीं था। चोक्ड विथ गार्बेज, और जितनी भी साइड में लाइंस थी, जो गटर्स थे, वो चोक्ड थे, यानी कि कचरे से ब्लॉक्ड थे।
Past homes that remain hovels, hovels यानी कि स्लम्स, और जितने भी घरों को वो क्रॉस कर रही थी वो सारे झुग्गियाँ थी, सब झोपड़ियाँ बनी हुई थी। विथ क्रम्बलिंग वॉल्स यानी कि फॉलिंग वॉल्स, और उन, उन घरों की जितनी दीवारें थी वो इतनी पुरानी और इतनी कच्ची थी कि लिटरली का घर की सब वॉल्स जो थी वो झड़ रही थी, टूटने पे थी। वॉबलिंग डोर्स, और जो घर के दरवाजे थे वो बहुत वॉबली थे यानी अनस्टेडी थे, यानी कि टूटे फूटे थे, उनमें दरारें आई हुई थी। और घरों में कोई विंडो, कोई खिड़की नहीं थी जहाँ से वेंटिलेशन हो पाए, ऑक्सीजन फ्रेश एयर अंदर आ पाए। Crowded with families of humans and animals coexisting in a primeval state. तो वो कह रहे थे कि जो छोटे-छोटे घर थे वो इतने छोटे थे और उसमें रहने वाले जो लोग थे वो बहुत ज़्यादा थे। तो बेसिकली घर बहुत छोटे और member of members of people who are living in those houses, जो छोटे-छोटे घरों में रह रहे हैं वो बहुत ज़्यादा थे, जिसकी वजह से घर में सफोकेशन बहुत ज़्यादा था। ऑल्सो उनके कुछ एनिमल्स जैसे कैट, डॉग, काउ, जो भी पेट एनिमल्स हैं वो भी घरों में एनिमल्स के साथ ही वो लोग रहते हैं। तो दे आर को एग्जिस्टिंग, यानी वो are animals and humans, they were living together at the same time एक ही घर में। तो इंसान और जानवर एक ही घर में रह रहे थे, जो कि बहुत अनहाइजीनिक था। और घर कैसे थे? बहुत प्रीमेवल स्टेट के थे, यानी प्री हिस्टोरिक, यानी बहुत पुराने ज़माने के घर थे। कोई रेनोवेशन नहीं था, कोई घर को सही से उन्होंने मेंटेन करके नहीं रखा था। तो ये पूरा ऑथर ने एक्सप्लेन किया है बाहर से लेके मुकेश के घर तक जाने का पूरा journey. He stops at the door of one such house, bangs a wobbly iron door with his foot and pushes it open. Bangs यानी हिट करना, खटखटाना। तो वो फाइनली मुकेश लेकर आया ऑथर को उसके घर तक और एक घर पे आके रुका और एक वॉबली डोर यानी कि एक गिरता हुआ ऑलमोस्ट बहुत बुरी कंडीशन में टूटा फूटा दरवाजे को वो नॉक करता है और फिर अपने फुट, अपने पैर से धक्का मार के खोलता है घर का दरवाजा इस तरीके से। We enter a half built shack. Shack क्या होता है? अ रफली बिल्ट हट, एक छोटी सी झोपड़ी जो अच्छे से नहीं बनी हुई है, रफली बिल्ट है यानी कंप्लीटली बनी नहीं हुई है। तो इस तरीके का कुछ मुकेश का घर था अंदर से। In one part of it thatched with dead grass. Thatched क्या होता है? कवर्ड विथ ग्रे ग्रास। तो घर का जो एक हिस्सा था वो इस तरीके का था जहाँ पे ग्रे कलर की ग्रास पूरी बिछी हुई थी। Is firewood stove and over which sits a large vessel. Vessel यानी कि एक बड़ा कंटेनर जिसमें खाना पकाया जाता है।
Of sizzling spinach leaves. Sizzling यानी make a hissing sound when frying और कुकिंग। तो जब वो घर में घुसते हैं मुकेश के और वो देखते हैं कि एक तरफ ग्रे कलर की ग्रास इस तरीके से बिछी हुई है और उसके ऊपर फायरवुड यानी लकड़ी जल रही है और लकड़ी के ऊपर बड़े-बड़े कंटेनर्स बर्तन रखे हुए हैं जिसके ऊपर कुछ पक रहा है। और क्या पक रहा था? स्पिनच लीव्स यानी पालक के पत्ते की जो सब्जी है वो पक रही थी एक बड़े से वेसल में। और सिजलिंग आवाज़ आ रही थी, यानी कि जब कोई चीज़ कुक होती है तो ऐसे उसमें से की जो साउंड होता है, उसकी जो आवाज़ होती है कुक होने की, वो आ रही थी उसके घर से, वो साउंड आ रहा था। On the ground in a large aluminium platters, platters यानी कि लार्ज प्लेट्स, बड़े बड़े थाल जिसे बोलते हैं हम। तो ज़मीन पे बड़े बड़े से एल्यूमिनियम के बड़े बड़े थाल रखे हुए थे और उनमें क्या रखी हुई थी? चॉप्ड वेजिटेबल्स यानी छोटी छोटी पतली पतली कड़ी हुई कटी हुई सब्जियां रखी हुई थी थाल में, यहाँ पे इस तरीके से। अब फ्रेल, फ्रेल यानी बहुत जो थिन और जो वीक होती है, तो एक बहुत वीक लेडी वहां पर इस तरीके से बैठी हुई थी जब ऑथर ने घर में देखा। A frail young woman is cooking the evening meal for the whole family. तो शाम का खाना बना रही थी ये लेडी वहां पे बैठी हुई, और जो कि बहुत पतली थी, बहुत ही वीक थी, कमजोर थी। Through eyes filled with smoke she smiles. Eyes filled with smoke यानी कि her eyes are filled with the smoke coming out of the firewood stove. तो क्योंकि वो इस तरीके से फायरवुड में भट्टी पे, भट्टी के सामने लकड़ी पर खाना बना रही थी और उसमें से बहुत सारा स्मोक यानी बहुत सारा धुआं निकल रहा था, उसकी आंखें समझो उस पूरे धुएं से भर गई थी। लेकिन फिर भी जैसे ही उन्होंने घर में ऑथर को, किसी गेस्ट को देखा, उस लड़की ने, उस, उस औरत ने, तो उसने उनको स्माइल किया। She is the wife of Mukesh elder brother. तो ये वुमन कौन है इनके घर में? मुकेश के बड़े भाई की वाइफ, यानी कि मुकेश की भाभी आप कह सकते हो। तो वो ये लेडी थी जो शाम का घर में सबका खाना बना रही थी। Not much older in years, she has begun to command respect as the Bahu, the daughter-in-law of the house, already in the charge of three men, her husband, Mukesh and their father. तो अब इस लेडी का डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं यहाँ पे, बता रहे हैं कि वो लेडी बहुत ज़्यादा उम्र की नहीं थी, छोटी उम्र की ही थी। इससे ये पता चलता है कि उसकी बहुत कम एज में ही शादी हो गई थी और उसको घर में सब कमांड रिस्पेक्ट करते हैं, यानी कि वो इतनी वर्दी है, इतनी काबिल है, पूरे घर को इतने अच्छे से संभालती है, सबके लिए खाना बनाती है कि उसको सब एज अ बहू बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। यहाँ पे एक हिंदी का टर्म रिस्पेक्ट हुआ है, यूज़ हुआ है कि उसको सब बहू का दर्जा देते थे घर में और घर की डॉटर इन लॉ मानते थे। जो किस किस का ख्याल रखती थी घर में? मुकेश का, जो कि उसके उसके हस्बैंड का छोटा भाई था, खुद अपने हस्बैंड का और मुकेश के फादर का, यानी कि जो उसके फादर इन लॉ थे। तो तीन घर में वेल ग्रोन जेंट्स का ख्याल रखती थी और उनके लिए खाना बनाती थी।
When the older man enters, she gently withdraws behind the broken wall and brings her veil closer to his to her face. अब जैसे ही घर में एल्डर मैन यानी कि उसके ससुर यानी कि मुकेश के फादर घर में एंटर करते हैं तो वो क्या करती है, व्हील कर देती है, यानी कि घूंघट डाल देती है, अपना चेहरा कवर कर लेती है और घर की टूटी हुई दीवार के पीछे जाके छुप जाती है। तो ऐसा क्यों क्यों करते हैं? जो गांव के लोग होते हैं, जो विलेज के लोग होते हैं, वो घर में अपने हस्बैंड के अलावा जो दो कोई भी अगर मेल मेंबर है फैमिली में, जैसे ससुर हो गए या अपने हस्बैंड के ब्रदर्स हो गए, उनसे मुंह ढाक लेती हैं यानी घूंघट डाल देती हैं। क्यों? क्योंकि वो घर की बहू हैं, इसलिए। As custom demands, daughter in laws must veil their faces before male members, क्योंकि ये उनका कस्टम डिमांड करता था। उनके रिवाज ये था कि घर की जो लेडीज होंगी वो घर के जेंट्स से क्या करेंगी, घूंघट डालेंगी। In this case the elder is an impoverished bangle maker. तो इस केस में ये जो एल्डर मैन है, ये जो घर का बुजुर्ग जो ससुर है इस लेडी का, ये कौन है? एक इम्पावरिश्ड बैंगल मेकर है। इम्पावरिश्ड यानी वेरी पुअर, बहुत गरीब बैंगल मेकिंग के बिजनेस में ये लोग हैं। और इसमें ये बताया जाता है कि भले ही वो इतना गरीब है, उसने लाइफ में कुछ नहीं करा, उसने सिर्फ चूड़ियाँ बनाने का काम किया और उन लोगों के लिए कुछ नहीं किया, फिर भी उसको इतनी रिस्पेक्ट दी जा रही है और घर की जो बहू है उससे घूंघट रख रही है। Despite long years of hard labour, labour यानी कि हार्ड वर्क, मेहनत, first as a tailor and then as a bangle maker, he has failed to renovate यानी कि repair a house, send his two sons to school. तो वो बता रहे हैं कि इतने साल की मुकेश के फादर ने यानी इस लड़की के जो ससुर ने इतनी मेहनत करी है, इतने साल मेहनत करी, पहले उन्होंने as a tailor, as a दर्जी काम किया, फिर उन्होंने बैंगल मेकिंग के काम में आए। इतने साल मेहनत करने के बाद भी उनको रिटर्न में इस बिजनेस से कुछ नहीं मिला, कोई बेनिफिट नहीं मिला, ना ही वो अपना घर आज तक रिपेयर करा पाए हैं जो कि बहुत टूटा फूटा है, ना रेनोवेट करा पाए, और अपने दोनों बेटों को कभी स्कूल भी नहीं भेज पाए, यानी कि ना मुकेश कभी स्कूल को भेज, मुकेश को कभी स्कूल भेज पाए और ना ही मुकेश के बड़े ब्रदर को, एल्डर ब्रदर को। All he has managed to is teach them what he knows, the art of bangle making. तो उसने अपनी पूरी ज़िंदगी सिर्फ क्या किया है, उसने अपनी पूरी ज़िंदगी सिर्फ एक ही चीज़ अपने दोनों बेटों को सिखाई है जो उससे आती थी, यानी चूड़ियों बनाने का जो ये आर्ट है, जो कला है, बस वो ही सिखा पाया और उसने कुछ नहीं किया।
It is his karam, his destiny, says Mukesh's grandmother, who has watched her own husband go blind with the dust from polishing the glass of bangles. तो अब घर में एक लेडी और है। कौन है वो एक लेडी? मुकेश की ग्रैंड मदर, यानी जो ये लेडी जिस जिसकी मैं बात कर रही हूँ, जो खाना पका रही थी, उसकी समझो दादी सास। ओके, इस तरीके से। तो जो मुकेश की ग्रैंड मदर है वो क्या बोलती है वहां पर ऑथर को? वो कहती है कि मेरे बेटे का ये कर्म है, ये उसने ऐसे पिछले जन्म में कोई काम ऐसे किए होंगे जिस वजह से उसकी डेस्टिनी, उसकी किस्मत में बैंगल मेकिंग का काम लिखा था। ऑल्सो वो बताती हैं कि मेरे खुद के हस्बैंड यानी कि जो मुकेश के दादाजी हैं, उन उनकी भी आईसाइट जा चुकी थी, यानी कि इसी काम को करते करते वो भी एक दिन ब्लाइंड हो गए थे जब वो जो बैंगल्स थी उनको पॉलिश करने का काम करते थे, तो इस वजह से वो भी ब्लाइंड हो चुके हैं। तो आप ये बात सोचिए कि यहाँ पे लोगों की थिंकिंग कितनी पुरानी है, कितनी ऑर्थोडॉक्स है कि वो अपने बच्चों को कोई और काम करने के लिए नहीं भेज रहे हैं, वो इस चीज़ को किस बात पे थोप रहे हैं, इस बात को इस इस चीज़ को लेके थोप रहे हैं कि ये तो इसका कर्म था बेटा, इसीलिए हम चूड़ियाँ बनाने के बिजनेस में हैं और ये तो हमें भगवान ने बिजनेस दिया है, हमें हमारे पुरखों ने, हमारे पिछले जनरेशन ने काम किया है, तो हम भी यही काम करेंगे। तो ये आप सोचिए कितनी छोटी सोच और कितनी नैरो माइंडेड सोच है जिससे ये लोग बाहर ही नहीं आ पा रहे हैं और इसकी वजह से इनके बच्चे भी सफ़र कर रहे हैं। Can a God given lineage ever be broken? She implies. तो गॉड गिवन लीनेज का मतलब क्या है? A profession carried on through the generations of a family, glass making. तो वो कह रही है कि हमें भगवान ने ये प्रोफेशन दिया है, हमारी जनरेशन, हमारे पुरखों ने ये काम किया है चूड़ियों बनाने का, तो भगवान की दी हुई चीज़ को क्या हम ठुकरा सकते हैं? जो हमारे पुरखों ने किया वो हम भी कर रहे हैं। तो आप सोचिए कितनी छोटी सोच है उनकी। उनके खुद के हस्बैंड की आईसाइट जा चुकी है इस बिजनेस में, तब भी उन्होंने अपने बेटे को, अपने पोते को और I guess आगे की सारी जनरेशन्स को यही काम करवाएंगे। Born in the caste of bangle makers, they have seen nothing but bangles in the house, in the yard, in the every other house, every other yard, every street in Firozabad. तो यार्ड का मतलब क्या होता है? An open area in the back of the house. तो घर का पिछला हिस्सा, पीछे का हिस्सा जो खाली वरांडा जैसा होता है। तो उन्होंने कहाँ जन्म लिया इस फैमिली ने? एक ऐसी कास्ट में, एक ऐसे जगह उन्होंने जन्म लिया है जहाँ पे लोग बैंगल मेकर्स हैं, मुकेश की फैमिली। और उन्होंने अपने पैदा होते से अपने एंड तक उन्होंने हमेशा क्या देखा है? सिर्फ चूड़ियाँ बनती हुई देखी हैं। उन्होंने उन्होंने अपने घर में, अपने घर के यार्ड्स में, दूसरों के घर में, हर जगह फिरोजाबाद में सड़कों पे सिर्फ चूड़ियों को, बैंगल्स को सेल होते हुए देखा है या बनते हुए देखा है। तो मानते हैं कि हम लोग उस कास्ट से ही बिलोंग करते हैं जो चूड़ियाँ बनाते हैं, इसलिए हम और कोई काम नहीं कर सकते।
Spirals of bangles, sunny gold, paddy green, royal blue. तो यहाँ पे अलग अलग वो कलर्स बता रही कि हमने बचपन से लेके बड़े होते तक हर तरह की बैंगल्स देखी हैं, गोल्ड कलर की, ग्रीन कलर की, रॉयल ब्लू कलर की, पिंक कलर की, purple, every colour born out of the seven colours of the rainbow. तो कह रहे हैं एक रेनबो में जितने कलर्स होते हैं उतने उन सारे कलर्स, उन सारे सेवन कलर्स की हमने क्या देखी हुई है, बचपन से लेके आज तक बैंगल्स देखी हुई हैं। Lie in moulds, mounds in unkept yards, और ये सारी जितनी बैंगल्स बनती हैं ये कहाँ, माउंड्स में, यानी कि ढेर बन के इकट्ठा करके हर जगह, अनकेप्ट यानी नॉट टेकन केयर ऑफ, यानी कि ढेर बने हुए चूड़ियों के हमने बचपन से लेके बड़े होते तक देखे हैं, जिन जो फेंकती हैं इधर उधर, जिनका कोई ध्यान देने वाला नहीं है। Are piled on four wheeled hand carts. तो जो हैंड कार्ट्स होते हैं, यानी कि जो एक वो लकड़ी का ऐसे व्हील्स वाला जो एक व्हीकल होता है जो गांव में चलाया जाता है, उसके ऊपर पाइल्ड यानी कि एक के ऊपर ढेर बनी हुई, kept on one on top of the other, एक के ऊपर एक उसके बंडल्स रखे हुए हमने बचपन से देखे हुए हैं। और उन कार्ट्स, उन व्हीकल्स को कौन पुश करता है? Pushed by young man along the narrow lanes of the shanty town. Shanty town यानी कि town that is full of small रफली बिल्ट हट्स। तो फिरोजाबाद का टाउन कैसा है? शैंटी टाउन है, यानी कि बहुत छोटा सा शहर जहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे झोपड़े यानी कि हट्स बनी हुई हैं। तो वो कह रहे हैं हमने बचपन से लेके बड़े होते तक हर कलर की यहाँ पे बैंगल्स देखी हुई देखी हैं जो ढेरियों में पड़ी रहती है, जिनका कोई ख्याल रखने वाला नहीं है। और एक के ऊपर एक वो क्या करते हैं यहाँ के मैन बना के कार्ट्स में, वो व्हीकल्स में रखते हैं, एंड देन उसके बाद उसको ढकेलते हुए गांव के मार्केट की तरफ ले जाते हैं और फिर वहां पे जाके सेल करते हैं bangles. And in dark hutments, next to lines of flames of flickering oil lamps, sit boys and girls with their fathers and mothers, welding pieces of colored glass into circles of bangles. तो ये क्या बता रहे हैं कि इन डार्क हटमेंट्स यानी कि ये जो छोटे छोटे झोपड़े, यहाँ पे क्या होता है, इतनी लाइट नहीं होती, बहुत अंधेरा होता है। यहाँ पे ये लोग क्या करते हैं, ऐसे छोटे छोटे लैम्प्स जला के जो बच्चे होते हैं अपने मदर्स एंड फादर्स के साथ बैठते हैं और क्या करते हैं, वेल्डिंग करते हैं, यानी कि जो कांच के छोटे छोटे पीसेस होते हैं तोड़ के उसको ऐसे बैंगल जैसा शेप देते हैं। तो ये पेरेंट्स तो काम कर ही रहे हैं और छोटे बच्चों को पढ़ाने लिखाने की बजाय अपने बैंगल मेकिंग के ही प्रोफेशन में उनको इन्वॉल्व कर रहे हैं। Their eyes are more adjusted to the dark than to the light outside. अब इन बच्चों ने और इनके घर के जितने भी एल्डर्स हैं इतनी अंधेरे में बैठ के चूड़ियाँ बनाने का काम लॉन्ग आवर्स तक करते हैं कि इनकी आंखें ऐसे एडजस्ट हो गई हैं अंधेरे में ही काम करने की। और जब ये लोग बाहर लाइट में जाते तो इनकी आंखें, आंखों में स्ट्रेस पड़ता है सनलाइट की वजह से, क्योंकि ये लोग अपना मैक्सिमम टाइम इस तरीके से अंधेरे में एक छोटा सा ऑयल लैम्प, ऐसे तेल का एक छोटा सा लैम्प जला के उसमें अपना ये बैंगल मेकिंग का काम करते रहते हैं।
That is why they often end up losing their eyesight before they become adults. तो अडल्ट्स बनने से पहले यानी 18 इयर्स की एज से ही पहले इन बच्चों की आईसाइट चली जाती है, क्योंकि कंटिन्यूस अंधेरे में बैठ के अपनी आंखों को स्ट्रेन देते हैं और हीट में काम करते हैं बैंगल बनाने का। Savita, a young girl is a young girl in a drab pink dress sits alongside an elderly woman. तो अब यहाँ पे ऑथर क्या बता रही है, एक घर में एक झोपड़े में देखा हुआ सीन यहाँ पे हमें बता रही है। वो बता रही है एक लड़की है सविता, जिसके साथ में एक बड़ी उम्र की लेडी बैठी हुई है और दोनों क्या कर रही हैं, दोनों बैंगल बनाने का इस तरीके से काम कर रही हैं। ड्रैब यानी कि फेडेड कलरलेस, तो सविता ने बहुत कलरलेस और बहुत पुरानी ड्रेस पहनी हुई है और वो बैंगल्स बना रही है और साथ, साथ में उसकी एक और बड़ी उम्र की लेडी बैठी हुई है, वो भी क्या कर रही है, सोल्डरिंग पीसेस ऑफ ग्लास, यानी ये जो चूड़ियों के पीसेस हैं उनको ज्वाइनिंग का काम कर रही है। As her hands move mechanically like the tongs of a machine, तो वो बोल रहे हैं कि ये लोग इतने सालों से ये काम कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि जिस, जिन हाथों से वो वेल्डिंग कर रही है यानी चूड़ियों के पीसेस को ज्वाइन कर रही है, तो ऐसा लग रहा है कि उसके हाथ एक मैकेनिकली यानी कि मशीन की तरह चल रहे हैं, यानी कि उनकी इतनी अच्छी प्रैक्टिस है ये करने की कि उनके मशीन की भी ज़रूरत नहीं, उनके हाथों से ही वो मशीन की तरह फटाफट काम कर रही है। टोंग्स यानी कि an instrument with two movable arms joint to one end, चिमटा जिसे बोलते हैं टोंग्स, तो उनके हाथ जो हैं टोंग्स जैसे मशीन की तरह काम कर रहे हैं। I wonder if she knows the sanctity of the bangles she helps to make. Sanctity मतलब the state of being sacred और होली, जिससे कोई रिलीजियस या जिससे कोई बहुत मीनिंगफुल बात जुड़ी होती है। तो यहाँ पे ऑथर सोच रही हैं और हमें बता रही हैं कि सविता एक छोटी सी लड़की और साथ में जो एक और वुमेन बैठी हैं जिसकी शादी हो चुकी है उस वे-, उस वुमन की, एल्डरली वुमन की, ये लोग क्या होते हैं, ये लोग क्या बना रहे हैं, बैंगल्स बना रहे हैं। और इंडिया में हमारे हिंदू धर्म में बैंगल्स का बहुत महत्व माना जाता है। जो मैरिड वुमेन होती हैं दे वेयर बैंगल्स एंड वो क्या, अ, रिप्रेजेंट करती हैं, because वो क्या बोलते हैं, अपने हस्बैंड के नाम की हम बैंगल पहन रहे हैं, दैट मीन्स उससे उनका सुहाग जुड़ा हुआ है, जो हम अभी इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। तो वो सोचती हैं कि छोटी सी बच्ची जो बैंगल्स बनाने के काम में लगी हुई है और इतनी परफेक्शन से बना रही है, क्या इसको इस बैंगल का महत्व पता है, सैंक्टिटी पता है, इसके पीछे जो, अ, हिंदू धर्म में जो, जो, अ, जो क्वालिटी जुड़ी हुई है इसके साथ, जो, जो सेक्रेड और होली बातें जुड़ी हुई है इस चूड़ियों के साथ, बैंगल्स के साथ, क्या वो इसे पता है? It symbolizes an Indian woman suhag, auspiciousness in marriage. तो ये चूड़ियाँ क्या सिंबलाइज करती हैं, क्या दर्शाती हैं कि जो इंडियन वुमेन, जो मैरिड वुमेन होती हैं, उनकी ऑस्पिशियसनेस, यानी कि गुड ओमेन, कि एक मैरिड वुमेन है तो she should wear these bangles and उससे उनका सुहाग and all these things are symbolised with these bangles. तो इससे यहाँ वो ये बताती हैं कि ये छोटी सी बच्ची बैंगल्स बनाने का काम तो कर रही है, पर क्या इसे इन बैंगल्स ये, ये बैंगल्स क्या सिंबलाइज करती है हिंदू रिलीजन में, क्या इसको इस बारे में पता है, क्या नॉलेज है? It will dawn on her suddenly one day when her head is draped with a red veil, her hands dyed with red henna and red bangles rolled onto her wrists. Dawn on her मतलब she will realize, जब ये वो चीज़ realize करेगी। और draped यानी कि covered, ढका हुआ। तो ऑथर यहाँ ये समझाना चाह रही कि अभी इस बच्ची को, सविता को नहीं पता कि बैंगल्स की क्या ऑस्पिशियसनेस है एक मैरिड वुमेन की लाइफ में। ये बना तो रही है बैंगल्स, लेकिन इसे कुछ पता नहीं है। लेकिन जिस दिन वो ये रियलाइज करेगी कि उसका सर एक रेड कलर के दुपट्टे से ढका हुआ है और उसके हाथों में रेड कलर की हिना से डाई किया हुआ है, यानी रेड कलर की इस तरीके से मेहंदी लगी हुई है, and red bangles rolled on to her waist, और वो रेड कलर की बैंगल्स चूड़ियां अपनी कलाई में पहनेगी, she will then become a bride. वो दिन होगा जब वो एक ब्राइड बनेगी और दुल्हन बनेगी और उसे इन बैंगल्स की ऑस्पिशियसनेस और ये बैंगल्स हिंदू रिलीजन में क्या सिंबलाइज करती हैं, तब जाके इसको इन बैंगल्स का रियल मीनिंग पता चलेगा। Like the old woman beside her who became one many years ago, उसी वुमन की तरह जो उसके पास में बैठी हुई है और जिसकी सालों पहले शादी हो चुकी हुई है, जैसे उसे बैंगल की ऑस्पिशियसनेस पता है और वो बना भी रही है, उसी की तरह एक दिन इसको भी पता चलेगा जब ये ब्राइड बनेगी या दुल्हन बनेगी। She still has bangles on her wrist but no light in her eyes. तो ऑथर बताती हैं कि वो जो एल्डरली वुमेन, जो बूढ़ी सी औरत उसके साइड में बैठी हुई है, उसके हाथ में अब भी बैंगल्स हैं, यानी कि वो अब भी मैरिड है, लेकिन उसकी आंखों में शादी के बाद होने वाली कोई हैप्पीनेस, कोई खुशी नहीं है, उसकी आंखों में कोई लाइट नहीं है, यानी कि वो दुखी है क्योंकि वो बहुत पुअर है। एक वक्त सेर भर खाना भी नहीं खाया। तो this is a Hindi line और या स्टेटमेंट जो वो बोलती है एल्डरली वुमेन ऑथर को। वो कहती है हमने एक, एक सेर का खाना भी नहीं खाया, यानी एक सेर यानी कि a unit of measuring quantity, quantity को मेजर करने के एक यूनिट। तो वो कहती है हमने इतनी क्वांटिटी का यानी भरपेट कभी हमने आज तक खाना भी नहीं खाया, हम इतनी मेहनत करते हैं, दिन रात बैंगल मेकिंग का काम करते हैं, लेकिन हमने आज तक अपनी पूरी लाइफ में कभी भरपेट खाना नहीं खाया।
In a voice of drained joy, वो जिस तरीके से बोलती है वो ऐसी वॉइस होती है जिसमें, जिस आवाज़ में एक रुपए की भी खुशी नहीं होती, सारी हैप्पीनेस खत्म हो चुकी होती है उसकी लाइफ में। She has not enjoyed even one full meal in her entire lifetime. That's what she has reaped. उसने रीप्ड यानी रिसीव्ड एज अ बेनिफिट। तो ऑथर कह रही कि उस लेडी ने, एल्डरली वुमन ने अपनी पूरी उम्र, अ, बैंगल मेकिंग के काम में लगा दी और इतनी मेहनत करी है, लेकिन फिर भी बेनिफिट में उसको क्या मिला? यही मिला कि उसने कभी जीवन में भरपेट खाना नहीं खाया पूरी लाइफ में। Her husband, an old man with a flowing beard, says, I know nothing except bangles. तो उस एल्डरली वुमन का जो हस्बैंड है उसकी बड़ी सी दाढ़ी और वो कहता है मैडम हमें कुछ काम करने नहीं आता, हमें तो सिर्फ बैंगल्स बनाने आते हैं और हमने अपनी पूरी लाइफ टाइम यही काम किया है। All I have done is make a house for the family to live in. मैंने पूरी ज़िंदगी सिर्फ एक ही काम किया है, वो ये काम है कि मैंने कम से कम एक अच्छा घर बना के दे दिया अपनी फैमिली को। ऐसा वो ओल्ड मैन बोलता है। Hearing him one wonders if he has achieved what many have failed in their lifetime. तो ऑथर कहती हैं कि इस बूढ़े आदमी की बात सुन के ऐसे लग रहा था कि इसने तो कोई एक ऐसा काम कर दिया है अपनी लाइफ में जो कितने सारे लोग अपनी ज़िंदगी में करने के लिए फेल हो चुके हैं। यानी ये आदमी मुझसे बोल रहा है कि मैं, मुझे तो सिर्फ बैंगल मेकिंग का काम आता है और मैंने तो एक घर बना के दे दिया है अपने खानदान को। तो मतलब घर बना के दे दिया तो कोई बहुत बड़ा काम तो नहीं किया है, ऐसा तो सभी करते हैं। अमीर गरीब बुजुर्ग जवान आदमी, हर इंसान जो है एटलीस्ट एक घर एक छत तो अपने लिए अफोर्ड कर ही देता है। तो तुम्हें एक्स्ट्रा क्या बेनिफिट मिला इस बैंगल मेकिंग के काम से? यहाँ पे ये मीनिंग निकल रहा है ऑथर की बात से। He has a roof over his head. The cry of not having money to do anything except carry on the business of making bangles, not even, not enough to eat, rings in every home. Rings यानी कि a sound which is repeated. तो ऑथर यहाँ बोलती है कि उस आदमी ने बहुत बड़ा काम कर दिया है, अपने घर वालों के सर पे छत रख दी है और पूरी उम्र बैंगल मेकिंग करके उसने ये काम किया है, बहुत बड़ा काम किया है, जैसे बहुत सारे लोगों ने आज तक कभी ऐसा काम किया ही नहीं है। ऑल्सो वो ये बोलती हैं कि ये गरीब होने का जो रोना है आपको फिरोजाबाद के हर घर में सुनाई देगा कि वो लोग बहुत गरीब हैं और वो सिर्फ बैंगल मेकिंग के बिजनेस में ही है, क्योंकि उनका फिरोजाबाद के हर घर में जितने लोग हैं सब बैंगल मेकिंग के बिजनेस में ही इन्वॉल्व रहते हैं और गरीब होने की वजह से वो हमेशा अपना ये रोना गाते रहते हैं। The young man echo the lament of their elders. Echo यानी कि आवाज़ गूंजना, रिपीट करना किसी बात को, और लेमेंट माने कि कंप्लेन, किसी से शिकायत करना। तो जितने भी घर के यंग मैन हैं, जितने भी जवान लोग हैं, वो हमेशा एक ही शिकायत रिपीट करते रहते हैं अपने एल्डर्स की, अपने बड़ों की, कि वो लोग बैंगल मेकिंग के काम में थे इसलिए हम भी बैंगल मेकिंग के काम में, वो भी पुअर हैं तो इसलिए हम भी पुअर हैं। तो ये रोना आपको फिरोजाबाद के हर घर में सुनाई देगा।
Little has moved with time, it seems, in Firozabad. Years of mind-numbing toil have killed all initiative and ability to dream. Mind-numbing का मतलब क्या होता है? बोरिंग, जो चीज़ में आप करके बहुत बोर हो गए हो। और टॉयल का मीनिंग क्या होता है? Physical hard work done to earn living. तो वो बोल रही हैं ऑथर कि थोड़ा बहुत चेंजेस आए हैं फिरोजाबाद के लोगों में। इतने साल तक ये बोरिंग बैंगल मेकिंग का काम करने के बाद, जो कि जिसमें इतना हार्ड वर्क लगता है, इतनी फिजिकल मेहनत लगती है, यहाँ तक कि लोगों की आईसाइट भी चली जाती है, इस वजह से लोगों के जो इनिशिएटिव है, यानी लोग जो, जो लोगों के ड्रीम्स हैं, जो सपने हैं, वो अब सब मार दिए गए हैं, यानी किल कर दिए गए हैं। तो यहाँ पे लोग अब कुछ नहीं सोचते, इनको कुछ आता ही नहीं है, ये लोग सिर्फ बैंगल मेकिंग के काम में लगे हुए हैं और इनके अब अपने खुद के कोई सपने, कोई ड्रीम्स नहीं है, इन्होंने सबको अपने ड्रीम्स को मार दिया है। फिर ऑथर इनसे कहती है why not organise are yourselves into a cooperative. तो ऑथर इनसे कहती है कि तुम लोग सब बैंगल मेकर्स जो है ये सब आपस में मिलके एक ग्रुप क्यों नहीं बना लेते हो, एक संगठन क्यों नहीं बना लेते हो, ताकि तुम लोग काम करो और तुम लोग और पावरफुल बन जाओ, अपने इस बैंगल मेकिंग के ही काम को बड़े लेवल पे करो ताकि और पैसा आए घर में। I asked a group of young men who have fallen into the vicious circle of middlemen who trapped their fathers and forefathers. Vicious का मतलब क्या होता है? क्रूअल, यानी जो बहुत क्रूअल होते हैं, जो बहुत जालिम होते हैं। तो ऑथर कहती कि मैंने कुछ, अ, ग्रुप ऑफ यंग मैन से पूछा कि तुम लोग इतने क्रूअल सर्कल में से क्यों, अ, कि तुम लोग इतने क्रूअल सर्कल में क्यों फंस गए हो, यानी कि क्रूअल विशियस सर्कल, यानी ये जो सर्कल है जिसमें बहुत सारे मिडिल मैन हैं, जिसमें ज़मींदार होते हैं, लैंडलॉर्ड्स होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जिन्होंने फंसा के रखा है, यानी कि प-, पकड़ के रखा है इन यंग मैन के फादर्स को और उनके फादर्स एंड उनके फादर्स को, यानी पूरी जनरेशन्स के लोग जो हैं कर्जों में डूबे हुए हैं। क्या होता है, अपना छोटा मोटा बिजनेस स्टार्ट करने के लिए बैंगल के लिए ये जो लोग होते हैं ये साहूकार या छोटे मोटे बिजनेसमैन से कुछ पैसा उधार ले लेते हैं और इस बदले में वो लोग इनसे इनकी कुछ चीज़ होती है वो मॉर्टगेज करा लेते हैं, यानी कि गिरवी रखवा लेते हैं। हो सकता है कुछ कान के टॉप्स हो गए या कोई इनकी, इनकी कोई गोल्ड की छोटी मोटी ज्वेलरी हो गई, कुछ भी जो भी इनके पास कीमती होगा वो इनसे वो लोग जमा करवा लेते हैं। अब ये लोग पूरी ज़िंदगी उन लोगों के लिए बैंगल बनाते रह जाते हैं और इतने पुअर होते हैं, इनकी इनकम इतनी हो ही नहीं पाती कि वो उनसे उनका लिया हुआ उधार या लोन जो है उन लोगों को वापस कर पाए, जिस वजह से वो इस पूरे विशियस सर्कल, इस पूरे जहरीले सर्कल में फंस जाते हैं जिसमें मनी लेंडर्स जो होते हैं इन बैंगल मेकर्स का फ़ायदा उठाते हैं और जनरेशन आफ्टर जनरेशन ये लोग उन लोगों के लिए ही काम करते रहते हैं।
Even if we get organized, we are the ones who will be hauled up by the police, beaten and dragged to the jail for doing something illegal, they say. Hauled up यानी कि ड्रैग्ड या टेकन अवे। तो ये यंग मैन ऑथर से कहते हैं कि अगर हमने मान लो ऐसा कर भी लिया कि हमने एक ऑर्गेनाइजेशन बना ली अपनी, यानी अपना खुद का एक ग्रुप बना के बड़े लेवल पे अपना कुछ काम स्टार्ट किया बैंगल मेकिंग में, तो ये जो पुलिस वाले हैं ये हमको आएंगे ड्रैग करके हमें जेल में बंद कर देंगे। अब आप सोचिए कि अगर आपने पार्टनरशिप में या ग्रुप या कोई अपने ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, अपना कुछ बिजनेस स्टार्ट किया है, तो पुलिस आपको जेल में क्यों डालेगी? लेकिन ये लोगों की ऐसी मेंटालिटी है कि अगर हम ऐसा करेंगे तो पुलिस आएगी, हमें मारेगी, हमें घसीटते हुए जेल में बंद कर देगी। क्यों? और ये लोग ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि बेसिकली यहाँ पे कोई एक लीडर, कोई एक ऐसा पर्सन निकल के नहीं आ रहा जो इस चीज़ में इनिशिएटिव ले। There is no leader among them, no one who could help them see things differently. तो कोई उनको कोई सही दिशा, कोई रास्ता, कोई गाइडेंस देने वाला इनके यहाँ पे कोई है ही नहीं। Their fathers are as tired as they are. तो जितने थके हुए और जितनी वीक इनके फादर्स हैं, उतने ही ज़्यादा थके हुए और वीक इनके बच्चे भी हैं, क्योंकि बहुत पुअर हैं ये लोग और पूरी ज़िंदगी इन्होंने अपनी बैंगल मेकिंग में और लोगों की मनी लेंडर्स के अंडर काम करने में ही निकाल दिए। They talk endlessly in a spiral that moves from poverty to apathy to greed and to injustice. Spiral का मीनिंग क्या होता है? A never ending continuous process. Apathy का मीनिंग क्या होता है? लैक ऑफ कंसर्न, जब हमें किसी की कोई फिक्र या कोई चिंता नहीं होती। और ग्रीड का मतलब क्या होता है? Intense and selfish desire for something. जिस भी इंसान को जो भी मिल जाता है तो वो ग्रीडी होता है, खाने के लिए या जो भी हमें मिल जाए हम हड़प लें, हम ले लें। तो यहाँ पे बता रही हैं ऑथर कि ये जितने भी बैंगल मेकर्स हैं एक स्पाइरल, एक चक्कर में फंस गए हैं जो कंटिन्यूसली चलता रहता है, और ये लोग इस चक्कर में से, इस स्पाइरल, इस स्पाइरल, अ, जर्नी में से निकल ही नहीं पा रहे हैं। पहले तो बहुत पावर्टी है, और ये चक्कर में क्या क्या है? पावर्टी है, एपैथी है, ग्रीड और इनजस्टिस है। यानी कि सबसे पहले तो ये लोग बहुत पुअर हैं, इतने गरीब होते हैं कि ये लोग कुछ अफोर्ड नहीं कर पाते, इनको एक ही चीज़ आती है वो है बैंगल मेकिंग। फिर ये लोग बैंगल मेकिंग करते हैं और फिर ये लोग किस तरफ जाते हैं? एपैथी की तरफ, क्योंकि इनको थोड़े से ही पैसे मिलते हैं और इनका मेन कंसर्न ये होता है कि घर में खाना आ जाए, फूड आ जाए, सब लोग भरपेट खा लें, यही इनके लिए बहुत बड़ी बात होती है। इसीलिए ये दूसरी चीज़ों के बारे में कंसर्न्ड नहीं होते, कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो उनकी लाइफ में होती है उसका ध्यान नहीं रखते, क्योंकि इनका मेन काम सिर्फ ये कि ये लोग बहुत पुअर हैं और इतना कमा लें कि घर में सिर्फ खाना ही आ जाए। फिर इस वजह से ये लोग क्या बन जाते हैं? ग्रीडी। जो बहुत पुअर होते हैं, जिनको कुछ भी नहीं मिलता, वो नेचुरली ग्रीडी बन जाते हैं, क्योंकि उनको फिर जो भी मिलता है वो उसको हड़पने में या खाने में लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको जीवन में कुछ मिला ही नहीं, तो वो लोग ग्रीडी हो जाते हैं। एंड जिस वजह से क्या होता है, वो हो सकता है चोरी कर ले, हो सकता है किसी का पैसा वापस ना करे, तो उनके साथ वो अनजस्टिस भी कर रहे हैं, इनजस्टिस हो रहा है और फिर से वो पॉवर्टी की तरफ जा रहे हैं। तो बेसिकली वो एक ऐसे चक्कर में फंस गए हैं जिसमें से वो और उनकी जनरेशन्स और उनके आने वाली जनरेशन्स फंस चुके हैं और निकल नहीं पा रहे हैं। Listening to them, I see two distinct worlds. One of the family caught in a web of poverty, burdened by the stigma of caste in which they are born. तो and the other is a vicious circle of the shahukars, the middlemen, the policemen, the keepers of the law, the bureaucrats and the politicians. तो डिस्टिंक्ट यानी कि क्या? सेपरेट, यानी दो अलग-अलग चीजें। स्टिग्मा का मीनिंग क्या होता है? डिसऑनर या किसी चीज पे डिसरिस्पेक्ट, धप्पा लगना। और ब्यूरोक्रेट्स कौन होते हैं? वो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स, वो गवर्नमेंट के बड़े-बड़े ऑफिसर्स, पुलिसमैन, जिनसे ये लोग सामना नहीं कर पा रहे हैं। तो ऑथर यहाँ कहती है कि ये सारी सिचुएशन इन लोग की देख के मुझे दो डिस्टिंक्ट, दो अलग-अलग ऐसे सेपरेट वर्ल्ड दिखाई दे रहे हैं। एक वर्ल्ड तो इन गरीब लोगों का है जो बैंगल मेकिंग के बिजनेस में है और जिनको मनी लेंडर्स और शाहूकार्स ने दबा के रखा हुआ है, और इसीलिए ये बेचारे ये काम कर रहे हैं क्योंकि ये इनको लगता है कि हम उस कास्ट से बिलोंग करते हैं जो बैंगल मेकिंग में है, तो हमारी पूरी जनरेशन यही काम करेंगी। और इनको कोई और काम करने में लगता है कि हम पर धप्पा हो जाएगा, हम पे स्टिग्मा लगेगा अगर हम कोई और काम करेंगे। और दूसरा वर्ल्ड जो हमारी ऑथर देखती है वो है ये सारे पॉलिटिशियंस, साहूकार्स, मिडलमैन, उन लोगों का जो इन लोगों का फायदा उठाते हैं वोट डलवाने के लिए भी। तो बेसिकली दो वर्ल्ड बिल्कुल अमीर और गरीब का जैसे डिवाइड हो गए हैं। Together they have imposed the baggage on the child that he cannot put down. तो ये जनरेशन से बैंगल मेकिंग करते आ रहे हैं और लोगों के लोन्स में से, जो लोगों से इन्होंने लोन्स लिए हैं मिडिल मैन से या किसी भी, अ, मनी लेंडर से, उस उनके एहसानों तले दब रहे हैं, जिस वजह से ये एहसान कैरी फॉरवर्ड होता जा रहा है इनके आने वाली जनरेशन पे, यानी इनके आने वाले बच्चों पे। तो ये बेसिकली फोर्स कर रहे हैं और एक बर्डन, बैगेज यानी कि एक बर्डन लगा दिया है इन्होंने अपने बच्चों को, जिसकी वजह से उनको भी अपनी पूरी ज़िंदगी ये काम करना पड़ रहा है और उसकी वजह से उनकी आने वाली जनरेशन को भी यही काम करना पड़ रहा है। Before he is aware he accepts it naturally as his father. जब तक वो बच्चा बड़ा होए, अवेयर होए, अपनी ड्रीम्स के बारे में सोचे सोचे, उससे पहले ही उनके फादर्स उनको बैंगल मेकिंग के बिजनेस में या जॉब में लगा देते हैं। To do anything else would mean to dare. To dare मतलब डू समथिंग करेजियस, किसी चीज़ को करने की हिम्मत करना। And daring is not part of his growing up. तो इनके कास्ट में, इनकी कम्युनिटी में कुछ बैंगल मेकिंग से हट के सोचना, सपने देखना, कुछ करना का मतलब ये कि आपने कोई हिम्मत कर ली, कोई बड़ी बात कर ली आपने, जो बैंगल बिजनेस का बिजनेस, बैंगल, अ, मेकिंग का बिजनेस ना करके आप कुछ और करने के लिए सोच रहे हो। और डेयर करना यानी किसी चीज़ के लिए हिम्मत जुटा के बोलना, इनके कास्ट के बच्चों में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये लोग उन, उनको कभी ऐसा बनने ही नहीं देते।
When I sense a flash of it in Mukesh I am cheered. तो ऑथर कहती है कि जब मुझे मुकेश का ध्यान आया, जिसके मैं घर गई थी और जिसकी मैं फैमिली से मिली थी, उसके बारे में सोच के मैं बहुत खुश होती हूँ। क्यों? क्योंकि वो क्या बोलता है, I want to become a motor mechanic, he repeats. तो वो बोलता है कि मुझे मोटर मैकेनिक बनना है, और ये ऐसा बोलता है। तो ये जब बात सोचती हैं ऑथर तो वो बहुत खुश होती है और कहती हैं कि एटलीस्ट इस बच्चे में एक ड्रीम है, बैंगल मेकिंग से हटके कुछ करने का एक सपना है। He will go to garage and learn. और क्योंकि वो बोलता है कि मैं गैराज जाऊंगा और कार मैकेनिक का काम पूरा सीखूंगा, उससे ये समझ में आता है कि इसमें कुछ करने की चाहत है। But the garage is a long way from his home. पर जो गैराज है वो उसके घर से बहुत दूर है। I will walk, he insists. तो जब ऑथर कहती है कि गैराज तो तुम्हारे घर से बहुत दूर है, तो वो कहता है कोई दिक्कत नहीं है, मैं चल के जाऊंगा, रोज वॉक करके जाऊंगा, यानी ये बच्चा मेहनत करने के लिए भी तैयार है। Do you also dream of flying a plane? अब ऑथर प्यार से छोटे से बच्चे से बोलती हैं कि तुम तो कार मैकेनिक बनने का सपना देख रहे हो, कभी तुमने प्लेन उड़ाने का सपना देखा है? He is suddenly silent. तो ये बच्चा जो मुकेश है एकदम से चुप हो जाता है। इसका मतलब ये है कि उसे एरोप्लेन का मतलब ही नहीं पता, उसे एरोप्लेन का मीनिंग ही नहीं पता। No, he says staring at the ground. तो क्योंकि वो बहुत एम्बैरेस्ड फील कर रहा है, वो ज़मीन पर नज़रें झुका के देखते हुए बोलता है नो, यानी मुझे कभी इस चीज़ का सपना नहीं आया। और उसने ऐसा इसलिए बोला क्योंकि उसे एरोप्लेन का मतलब ही समझ नहीं आया। In his small murmur there is an embarrassment that has not yet turned into regret. तो उसकी आवाज़ से ऐसा लग रहा है कि वो एम्बैरेस तो है, क्यों? क्योंकि उसको एरोप्लेन के बारे में नहीं पता, लेकिन वो इस चीज़ को रिग्रेट नहीं कर रहा है, यानी इस चीज़ से पछता नहीं रहा कि अरे मुझे नहीं पता। क्यों? क्योंकि मुकेश की पर्सनैलिटी ऐसी है कि वो बहुत एक हार्ड वर्किंग बच्चा और वो एरोप्लेन्स के बारे में भी जल्द जान लेगा। He is content to dream of cars that he sees hurtling down the streets of his town. वो कंटेंट है, वो सेटिस्फाइड है अपने कार मैकेनिक के ही ड्रीम से, क्योंकि वो अपने टाउन में कुछ कार्स को चलते फिरते सड़कों पर देखता है। हर्टलिंग डाउन यानी कि मूविंग अराउंड। तो उसे कार्स के बारे में ही पता और वही सपना उसने अब तक देखा है। उसने शायद एरोप्लेन्स देखा नहीं और एरोप्लेन्स के बारे में उसे पता नहीं, तो शायद उसका सपना वहां तक पहुंचा ही नहीं है। Few aeroplanes fly over Firozabad, क्योंकि कुछ ही एरोप्लेन्स होते हैं जो फिरोजाबाद के ऊपर से फ्लाई करते हैं और जिनके बारे में शायद मुकेश को नहीं पता। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और बहुत मज़े में हूँ। और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी फ्लेमिंगो बुक का जो सेकंड चैप्टर है lost spring, उसकी समरी से। सो summary स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ। ये जो चैप्टर है ये बेसिकली ऑथर जो है हमारी एनीज जंग, उन्होंने दो डिप्राइव्ड बैकग्राउंड यानी कि दो गरीब बच्चों से जो बातचीत करी है, उस बातचीत और उनके उनके साथ जो उनको एक्सपीरियंस था उस बेसिस पे यहाँ पे दो स्टोरीज बताई हैं। सो जो बेसिकली आपका जो ये चैप्टर है ये टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक फर्स्ट स्टोरी, एक सेकंड स्टोरी। जो फर्स्ट स्टोरी है वो साहिब आलम नाम के एक छोटे से बच्चे की है जो कि रैक पिकर यानी कि कचरा कूड़ा बांध इकट्ठा करने के जॉब में है। तो ये जो बच्चा है ये हमेशा बेयरफुट रहता है, हमेशा नंगे पैर रहता है। और जब ऑथर इससे पूछती है कि तुम्हें स्कूल क्यों नहीं जाते, तो वो कहता है मेरे पास और कोई काम ही नहीं है, तो मैं यही काम करता हूँ और हमारे आसपास कोई स्कूल नहीं है, इसलिए मैं स्कूल भी नहीं जाता हूँ। तो ऑथर कहती है अगर मैं तुम्हारे लिए स्कूल बनाऊंगी तो तुम जाओगे? तो वो कहता है हाँ मैं ज़रूर जाऊँगी जाऊँगा। और थोड़े दिन बाद जब ऑथर आती है उसी लोकेलिटी में, तो साहिब उनकी तरफ दौड़ते हुए आता है और कहता है कि आपने स्कूल बना लिया, आपका स्कूल बन गया? तो वो कहती है नहीं। और ऑथर को बहुत अशेम्ड फील हुआ कि मैंने जिस बच्चे से प्रॉमिस करा वो तो मेरा प्रॉमिस मीनिंगलेस था, मैंने तो ऐसे ही मजाक में कर दिया। लेकिन इस बच्चे के दिल में और दिमाग में होप्स जाग गई, आंखों में उम्मीद जाग गई कि शायद मेरे मेरे लिए भी स्कूल बनेगा और मैं स्कूल जाऊंगा। तो जैसा प्रॉमिस मैंने इस बच्चे से किया, इतने सारे कई सारे लोग हैं जो प्रॉमिसेस इससे करते हैं और इनके फुलफिल भी नहीं करते, पूरे भी नहीं करते। तो बेसिकली ये जो चैप्टर बताया गया है फर्स्ट वाला, वो चाइल्ड लेबर और पावर्टी, गरीबी भी बताया गया और कितना बच्चों से काम कराया जाता है, बाल मजदूरी कराई जाती है, जिसकी वजह से इनका जो बचपन है वो कहीं लॉस्ट यानी कि घूम जाता है। उसी तरीके से एक सेकंड स्टोरी भी है, वो है मुकेश की। उसकी वो फिरोजाबाद से और वो और उसकी फैमिली बैंगल मेकिंग, चूड़ियाँ बनाने के बिजनेस में जनरेशन से इन्वॉल्व है। अब जो मुकेश है उसको क्या बनना है, उसका क्या ड्रीम है? उसका ड्रीम है कि उसको एक मोटर मैकेनिक बनना है, यानी कि कार मैकेनिक उसको बनना है। लेकिन वो ये ड्रीम इस बहुत कॉन्फिडेंटली बताता है ऑथर को, लेकिन उसे ये नहीं समझ आता कि ये ड्रीम मेरा कभी पूरा होगा भी कि नहीं। क्यों? क्योंकि वो और उसकी जो फैमिली है वो जनरेशन से बैंगल मेकिंग के ही बिजनेस में है और उन लोगों को लगता है कि ये जो बैंगल मेकिंग है ये सदियों से, सालों से हमारे एंसेस्टर्स ने किया हुआ है और एक तरीके से भगवान ने हमें ये बिजनेस सौंपा है और हम बैंगल मेकर्स की कास्ट से बिलोंग करते हैं। तो इनके बच्चे कोई दूसरी चीज़ सोच ही नहीं सकते, क्योंकि जब तक ये बड़े हुए हुए कुछ अपने ड्रीम्स के बारे में सोचें उससे पहले इनके घर वाले इनको बैंगल मेकिंग के जॉब में लगा दिए करते हैं, जिस वजह से इनकी आईसाइट खो जाती, क्योंकि ये लोग एक छोटे से कमरे में बैठकर सारा दिन बैंगल्स बनाने रह, बनाते रहते हैं, जिस वजह से अडल्ट होने से पहले, एटीन ईयर्स से पहले इनकी आईसाइट चली जाती है। तो ये जो दोनों चैप्टर्स हैं, इन स्टोरीज के जो थ्रू ऑथर जो है वो हमें क्या बताना चाहती है कि बच्चों की ज़िंदगी हम बढ़ने ही नहीं देते। जो जो गरीब बच्चे होते हैं वो चाइल्ड लेबर और पावर्टी में इतने बंध चुके होते हैं, इतने फंस चुके होते हैं कि उन बच्चों का ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो पाता और वो अपने बचपन को, अपने चाइल्डहुड को जी ही नहीं पाते, ना स्कूल जा पाते हैं, ना पढ़ाई कर पाते हैं, ना प्ले कर पाते हैं, ना खेल कूद कर पाते हैं, कुछ भी नहीं कर पाते और उनकी लाइफ वहीं पे ख़त्म हो जाती है और उनके ड्रीम्स वहीं पे किल कर दिया जाते हैं।
So this was the overview of our summary and now let's start with the summary. The author described two of her encounters with the children from deprived backgrounds. इस चैप्टर में जो ऑथर है वो क्या बताती हैं, उन दो बच्चों की स्टोरी बताती हैं जो डिप्राइव्ड बैकग्राउंड से, यानी कि जो बहुत पुअर हैं, बहुत गरीब हैं। Through them she wants to highlight the plight of street children forced into labour. तो इन दोनों बच्चों की कहानी से जो ऑथर हैं हमें इन बच्चों की प्लाइट यानी इन बच्चों की इतनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन होती है वो बताई जाती है और बताया जाता है कि इन बच्चों को किस तरह फोर्सफुली लेबर यानी बाल मजदूरी में ढकेल दिया जाता है। Early in their life and I denied to denied the opportunity of schooling. बहुत छोटी सी उम्र में इनको काम करवाना स्टार्ट कर दिया जाता है और एजुकेशन की उम्र में जहाँ पे इनको पढ़, पढ़ना लिखना चाहिए वो इनकी ड्रीम्स को किल कर दिया जाता है। Also she brings out the callousness of society and the political class towards the sufferings of the poor. Also author हमें क्या बता रही है, कैलसनेस यानी कि इनसेंसिटिव और क्रूअल बिहेवियर। जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, जितने भी पॉलिटिकल लोग हैं, इन लोगों का बिहेवियर इन लोगों की तरफ बहुत क्रूअल है, बहुत ज्यादती वाला है। बजाय इन लोगों की हेल्प करने के गवर्नमेंट और जो दूसरे ऑफिशियल्स हैं वो इनका फ़ायदा उठाते हैं। The first encounter is with a rag picker boy named Sahib Alam. तो जो पहली स्टोरी है, जैसे कि मैंने बताया था ये पूरा चैप्टर टू स्टोरीज में डिवाइडेड है, तो पहली स्टोरी जो है एक रैग पिकर बॉय की है, यानी कि एक कचरा कूड़ा बीनने वाले बच्चे की है जिसका नाम है साहिब आलम, जो माइग्रेट होके यानी कि जो शिफ्ट होके आया है कहाँ से, बांग्लादेश से 1971 में, और अब कहाँ रह रहा है, इंडिया में सीमापुरी नाम की जगह में रह रहा है जो दिल्ली के आउटर एरिया में है। तो ये लोग ढाका यानी बांग्लादेश से 1971 में शिफ्ट होके इसलिए आए थे क्योंकि वहाँ पे स्टॉर्म की वजह से, तूफान की वजह से इनके घर उजड़ गए। तो बेटर लाइफ के खोज में ये लोग कहाँ आ पहुँचे, इंडिया के शहर दिल्ली में, और वहाँ पे भी कहाँ, दिल्ली में एक लोकेलिटी है सीमापुरी जो दिल्ली, जो दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में यानी कि आउटर एरिया में, वहाँ पे आके रहने लगे। These rag picker children look for valuables in the garbage, things like coin or torn shoes which are precious as gold for them. अब यहाँ पे दिल्ली में आके ये लोग सीमापुरी में क्या काम करने लगे, रैग पिकिंग यानी कचरा बीनने का काम करने लगे। और ये लोग कचरे में से क्या ढूँढने के लगे रहते थे हमेशा, गोल्ड। अब गोल्ड का मतलब सोना नहीं है, यानी कि जो हम लोगों के लिए प्रेशियस चीज़ें हैं वो है गोल्ड, डायमंड, प्रेशियस स्टोन्स, ये सब चीज़ें। लेकिन जो ये रैग पिकिंग करने वाले बच्चे, इनके लिए प्रेशियस चीज़ें वो हैं जो इनके चीज़ें काम आ सकें, जैसे फटे पुराने जूते, कभी एक का सिक्का मिल गया, कभी टेन रुपीज़ का नोट मिल गया, कभी कोई फटी पुरानी किसी की टी शर्ट मिल गई, तो ये इन लोगों के लिए गोल्ड बराबर है, यानी इतनी प्रेशियस है क्योंकि ये इनकी, इनके लिए यूजफुल चीज़ें। तो ये रैग पिकर्स हमेशा यही सब ढूंढते रहते हैं कचरे में से।
They could hardly manage some food for themselves. Other things like identity, education, shoes and sports are their unfulfilled dreams. तो वो अपने लिए खाना ही बड़ी मुश्किल से मैनेज कर पाते हैं, पेट भर खाना इनको मुश्किल से ही नसीब हो पाता है। इनकी खुद की आइडेंटिटी कार्ड्स तक नहीं है, यानी कि इनके खुद के पहचान पत्र भी नहीं है। ये इन लोग को कभी एजुकेशन नसीब नहीं हुआ, कभी स्कूल नहीं गए, कभी इनको जूते पहनने को नहीं मिले, क्योंकि ये लोग हमेशा नंगे पैर रहते हैं, बेयरफुट रहते हैं। और उसका रीज़न ये दे देते हैं कि भाई हमारा तो रिवाज है नंगे पैर रहना। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी पावर्टी को बहुत बुरी तरह एक्सेप्ट कर लिया कि हमें पता है कि हम हमेशा इतने गरीब रहेंगे और कभी जूते चप्पल अपने लिए अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। स्पोर्ट्स यानी कि अच्छे अच्छे गेम्स खेलना, ये सब चीज़ें इनके लिए उस सपने की तरह है जो शायद कभी पूरे ये लोग नहीं कर सकते। Their parents scrounged the garbage, searching for things that help them to survive, afford food, clothing, shelter for the family. तो इनके जो बच्चों के पेरेंट्स हैं उनके लिए रैग पिकिंग का मतलब अलग है और बच्चों के लिए रैग पिकिंग का मतलब अलग है, यानी कूड़े कचरे बीनने का काम। पेरेंट्स कूड़ा कचरा बीनने का काम, रैग पिकिंग का काम इसलिए करते हैं ताकि वो उससे अपना घर चला सकें, सर्वाइव कर पाएँ। उसमें से उन्हें शायद फटी पुरानी क्लोथ्स मिल जाएं और उससे, उससे मिलने वाला कुछ पैसे से घर में खाना आ जाएगा, घर में छत डल जाएगी, रूफ डल जाएगी। तो इसीलिए उनके पेरेंट्स क्या करते हैं, रैग पिकिंग का काम करते हैं। लेकिन जो बच्चे हैं वो क्या करते हैं, the children hunted through the garbage heaps looking for things which could partially fulfil their unfulfilled dreams. बच्चे सर्वाइवल के लिए कूड़ा कचरे का काम नहीं करते। वो क्यों करते हैं? क्योंकि उनके कुछ सपने, कुछ ड्रीम्स है कि आज मुझे जूते चाहिए, मुझे नई टी शर्ट चाहिए, मुझे नई जीन्स चाहिए, जो शायद उनको कूड़े कचरे में से फटी पुरानी फॉर्म में मिल जाती है। तो ये उनके लिए गोल्ड और बहुत वैल्यूएबल होती है। जो अमीर लोग यूज़ करके चीज़ें फेंक दिया करते हैं, वो इन गरीब बच्चों के लिए यूज़ की चीज़ें होती हैं, यानी कि वैल्यूएबल होती हैं। One day the writer saw the boy holding a steel can going towards the milk booth. He had got a job at a tea stall. He was happy that he would get 800 rupees and, a, and all the meals. तो एक दिन राइटर ने सुबह सुबह नोटिस किया कि जो साहिब आलम है, जो कि हमेशा मस्त रहता था, अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करता रहता था, रैग पिकिंग का काम करता था, एक दिन उसकी एक टी स्टॉल पे क्या लग गई, जॉब लग गई। और जॉब में उसको क्या मिल रहा है, 800 रुपीज़ महीने का और दिन में मील्स यानी खाना भी उसको मिलेगा। और उसके हाथ में क्या था, एक स्टील कैनिस्टर यानी कि एक बर्तन था जिसमें मिल्क रखा जाता है। तो ऑथर ने उसको सुबह वहां टी स्टॉल जाते हुए देखा। The writer noticed that Sahib had lost the freedom of being his own master, which he had enjoyed as a rag picker. तो राइटर नोटिस करती हैं कि वो केयर फ्री बच्चा, वो साहिब आलम जो हमेशा मस्त रहता था, अपने शोल्डर पे हमेशा एक बैग टांगे रहता था जिसमें उसका कचरा कूड़ा वो सब बीनता था, वो बैग जो कि इतना हैवी होता है वो उसको हमेशा लाइट लगता था क्योंकि वो बैग उसका खुद का था, यानी वो अपना खुद का मास्टर था, अपना खुद का मालिक था। लेकिन आज वो क्या हो गया, आज वो किसी का, किसी के अंडर आ गया, यानी कोई और उसका मास्टर बन गया है। और जो स्टील कैन था वो अब उसका नहीं था, जो कि बहुत वेट में लाइट वेटेड था, वो उसको भारी लग रहा था क्योंकि वो उसका खुद का नहीं था, वो किसी और का था, वो उसके किसी और के काम को कर रहा था, किसी और का बेसिकली सर्वेंट बन गया था। और चाइल्ड लेबर यानी बाल मजदूरी की जकड़ में फंस गया था। उसके ऊपर अपने फैमिली की, फैमिली को चलाने के लिए, उनको सर्वाइव कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके कंधों पे आ गई थी, एक बर्डन आ गया था। तो बेसिकली उस बच्चे का बचपना खत्म हो गया और वो अपने पैसे कमाने की, इतनी छोटी उम्र में पैसे कमाने की, अ, चाह में एक टी स्टॉल पर काम करने लग गया और वहीं पर उसके सारे सपने भी खत्म हो जाते हैं। So this was the end of first story of chapter number 2। अब जो सेकंड स्टोरी है चैप्टर 2 की वो देखते हैं। The second story is for the second boy who was Mukesh. जो सेकंड स्टोरी है वो किसकी है? एक बच्चे की है जिसका नाम है मुकेश। पहले बच्चे का नाम था साहिब आलम, उसकी स्टोरी रैग पिकिंग की थी। अभी दूसरे बच्चा है उसका नाम है Mukesh, who belong to a family of bangle makers in Firozabad. तो ये फिरोजाबाद में रहता है और किस फैमिली से बिलोंग करता है? जो बैंगल मेकर्स हैं, यानी चूड़ियां बनाने के बिजनेस में है, जनरेशन से, यानी इनके पूरे खानदान ने हमेशा से यही काम किया है। The boy had a dream of becoming a car mechanic. लेकिन इस बॉय का ड्रीम था कि मैं कार मैकेनिक बनूं, उसका सपना था। On the contrary, his family was traditionally engaged in bangle making, although the profession harmed them physically and they hardly earned any money out of it. लेकिन इसका तो सपना कार मैकेनिक बनने का था, लेकिन इसकी जो फैमिली थी उस तरफ बैंगल मेकिंग के बिजनेस में जनरेशन से थी। यहाँ तक कि इतने छोटे-छोटे कमरों में काम करने से, अंधेरे में बैंगल मेकिंग के बिजनेस की वजह से लोगों की आईसाइट चली गई। उन्होंने फिजिकली इतना सफ़र किया इसकी फैमिली ने, फिर भी वो लोग बैंगल मेकिंग का ही काम करते हैं। लेकिन मुकेश का जो सपना था वो था कार मैकेनिक बनने का। Still no one dared to dream of doing something else due to the fear of police and middlemen. तो ऑथर इन लोगों से बोलती है कि आप लोग एक काम क्यों नहीं कर लेते, जितने भी बैंगल मेकर्स हो इतनी मेहनत करते हो और तुम लोग को रिटर्न में बेनिफिट कुछ नहीं मिलता, तो तुम लोग एक काम करो, तुम लोग एक ऑर्गेनाइजेशन बना लो, एक ग्रुप बना लो और अपने इसी बैंगल मेकिंग के बिजनेस को थोड़े हाई लेवल पे करो। लेकिन ये लोग उसकी भी हिम्मत नहीं करते, उसकी भी डेयर नहीं करते, क्योंकि इन्हें लगता है कि अगर हम ऐसा करेंगे तो पुलिस हमें घसीट के मारेगी और जेल में बंद कर देगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन इनको इस चीज़ का डर है क्योंकि जितने भी मनी लेंडर्स जिससे इन्होंने उधारी ली होती है, ये वो उधार नहीं चुका पाते उनको और ये उनको हमेशा जकड़े रहते हैं, और जिस वजह से उधार चुकाने के लिए ये इनकी जनरेशन टू जनरेशन उन मिडिल मैन और मनी लेंडर्स के लिए हमेशा काम करती रहती है।
The family elders were content that the that other than teaching the art of bangle making to the children, they had been able to build them a house to live in. जो फैमिली है बहुत कंटेंट है इन मुकेश की, यानी बहुत सेटिस्फाइड है कि हमने तो अपने बच्चों को बैंगल मेकिंग का आर्ट सिखाया, यानी कि ना हमने स्कूल भेजा ना हमने उनको एजुकेट कराया, पर हमने ये चूड़ियों बनाने की कला जो है अपने बच्चों को सिखाई और हमने उनको रहने के लिए घर दिया है। तो वो इतनी प्राउडली कह रहे थे जैसे उन्होंने बहुत काम, बड़ा काम किया है कि पूरी उम्र उन्होंने बैंगल मेकिंग का काम किया और अपने बच्चों को छोटा सा हट में इन्होंने रह, रहने की फैसिलिटी दी। जैसे और किसी ने, और सारे लोग जो हैं वो रोड पे रह रहे हैं, उन्होंने तो, तो अपने गवा-, अपनी फैमिली को घर रहने को दिया ही नहीं। The boy wanted to be a car mechanic, लेकिन फिर भी मुकेश की ड्रीम क्या थी कि मैं एक दिन कार मैकेनिक बनूंगा। Cars were all that Mukesh had seen on the roads of his town and so, क्योंकि मुकेश ने अपने शहर के, अपने टाउन के रोड्स पे हमेशा कार्स को देखा है और उसकी इच्छा है कि मैं कार चलाना सीखूं और मैं गैराज तक, जो कि उसके घर से बहुत दूर है, वहां तक पैदल जाऊंगा, लेकिन फिर भी गैराज तक जाऊंगा और कार मैकेनिक का काम सीखूंगा। यानी उसके अंदर चाह है, उसके अंदर डिटर्मिनेशन है हार्डवर्क करने की। He could not dream of any further, और उसको और किसी चीज़ का सपना नहीं आता, क्यों? क्योंकि उसको कार मैकेनिक बनने का सपना उसके माइंड में था। सो चिल्ड्रन, यहाँ पे हमारे समरी फिनिश होती है और अब हम डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के कुछ important comprehension question and answers. तो first question is, what is Sahib looking for in the garbage dumps? Sahib garbage dumps, ये कचरे के कूड़े में क्या ढूंढ रहा है? Where is he and where has he come from? वो कहाँ से रहता है और वो बेसिकली कहाँ से आया है और वहां पे रह रहा है। तो Sahib is looking for any precious thing which he can not afford to buy. तो साहिब कचरे में से कुछ ऐसी चीज निकालने की कोशिश कर रहा है, ढूंढ रहा है जो वो अफोर्ड नहीं कर सकता खरीदना, क्योंकि वो बहुत पुअर है और वो चीज शायद कोई उसके काम की हो। Things like a rupee, silver coin और अ पेयर ऑफ शूज। तो किस टाइप की चीजें वो ढूंढ रहा है? कभी इसको एक का सिक्का मिल जाता है, कभी इसको दस रुपये का नोट मिल जाता है, कभी शूज मिल जाते हैं फटे पुराने से। तो ये सब वो ढूंढ रहा है। He has come to the garbage dump in the winter's neighborhood, in the writer's neighborhood. तो वो कहाँ पे आया है कचरा ढूंढने के लिए? इस चैप्टर के जो राइटर हैं उनके पड़ोस में ही एक डंप है, यानी गार्बेज डंप है, गार्बेज का कूड़ा रखने का एक डब्बा है जिसमें वो सुबह सुबह कचरा बीनने आया है। He lives in Seemapuri in Delhi and he has come from Dhaka. वो ढाका बांग्लादेश से माइग्रेट होके इंडिया में आया और इंडिया में कहाँ? दिल्ली में। और दिल्ली में वो कहाँ रहता है? सीमापुरी नाम की जगह, जो कि दिल्ली के आउटर एरिया में है। Second question, is Sahib happy working at the tea stall? Explain. Chapter के एंड में जो साहिब है वो एक टी स्टॉल पे काम करने लगता है और उसको वहां पे एट हंड्रेड रुपीज जॉब के भी पैसे मिलते हैं और दिन भर का खाना। क्या वो हैप्पी है? क्या वो खुश है यहाँ जॉब करके? तो Sahib is happy that he got work at the tea stall. वो खुश है कि उसको जॉब मिल गई है क्योंकि उसको एट हंड्रेड रुपीज मंथ की सैलरी मिलेगी और सारी मील्स भी मिलेंगी, यानी खाने पीने की चीज़ें भी मिल जाएगी दिन भर। तो he is somewhere happy. Question number 3, would you agree that promises made to poor children are rarely kept? क्या आप इस चीज़ को एग्री करेंगे कि जो गरीब लोगों से बड़े-बड़े लोग आके बड़े-बड़े प्रोमिसेस करके जाते हैं, क्या उन प्रोमिसेस को वो पूरा करते हैं? Why do you think this happens in the incidents narrated in the text? तो आपको ऐसा क्या लगता है इन इंसिडेंट्स को पढ़ के जो कि टेक्स्ट में, जो कि चैप्टर में बताए गए हैं? तो yes, I agree that the promises made to poor children are rarely fulfilled. तो हाँ, हम इस चीज़ को एग्री करते हैं कि जितने भी हम गरीब बच्चों से जाके प्रॉमिस करते हैं कि तुम्हारे लिए स्कूल बनवा देंगे, तुम्हें नए कपड़े ला देंगे, तुम्हारे लिए एक बड़ा सा हॉस्पिटल क्रिएट बना देंगे तुम्हारे स्लम एरिया में, ये सब कभी फुलफिल नहीं होते, कभी पूरे नहीं किए जाते हैं। In the story, the writer jokingly offers the rag picker boy to join a school that she would open. In fact, she does not intend to open a school. She speaks mindlessly, but the boy takes it to be true and later asks her if, if the school has opened. तो चैप्टर में क्या होता है, चैप्टर में जो ऑथर होती है वो साहिब आलम से एक प्रॉमिस कर देती है माइंडलेसली, यानी मजाक में ऐसे ही बोल देती है कि चलो ठीक है मैं तुम्हारी लोकेलिटी में स्कूल खोलूंगी तो तुम आओगे, तो वो कहता है हाँ। और थोड़े दिन बाद जब ऑथर उससे जाके मिलती हैं तो वो उस, उनके पास भागते हुए आता है साहेब और कहता है कि आपका स्कूल बंद खुल गया। तो यहाँ पे जो ऑथर है बहुत अशेम्ड फील करती है कि मैंने तो एक मजाक में एक बच्चे से प्रॉमिस कर दिया और मुझे पता है कि ये प्रॉमिस मेरा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, मैं पूरा नहीं कर सकती उनके प्रॉमिस को, तो मैंने ये प्रॉमिस उससे किया ही क्यों। तो वो ये सोचती हैं कि मेरे झूठे प्रॉमिस या मेरे मजाक में करे हुए प्रॉमिस ने एक बच्चे के दिल में उम्मीद, एक होप जगा दी, जो कि गलत है। There are many such hollow promises in the boy's life because the person who makes the promise never intends to fulfill it. तो वो सोचती है कि इस छोटे से बच्चे की ज़िंदगी में बहुत सारे हॉलो प्रोमिसेस यानी मीनिंगलेस प्रोमिसेस बड़े-बड़े लोग आते हैं और रोज़ कुछ ना कुछ करके जाते हैं, लेकिन वो कभी पूरे नहीं होते और इस बात से यूज टू हो गया साहब, उसे भी अब कोई फर्क नहीं पड़ता। Fourth question, what forces conspire to keep the workers in the bangle industry of Firozabad in poverty? तो ऐसी क्या चीज़ है कि जो फिरोजाबाद के लोग हैं वो बैंगल मेकिंग के ही पुराने इस ट्रेडिशन में, इस इंडस्ट्री में लगे हुए हैं और दूसरे किसी जॉब में नहीं जा पा रहे हैं। तो writer tells us that the bangle makers of Firozabad are poverty stricken. तो राइटर बताती हैं कि जितने भी फिरोजाबाद के बैंगल मेकर्स हैं वो क्या है, पावर्टी स्ट्रिकन यानी बहुत ज़्यादा गरीब हैं। They are burdened by the fact that the particular caste in which they are born bangle makers. तो वो इस एहसान तले दब चुके हैं कि हम जिस कास्ट में पैदा हुए हैं वो बैंगल मेकर्स की कास्ट है, तो हम ज़िंदगी भर यही करेंगे, भले ही उससे हम लोग अंधे हो जाएं, हम लोग की हालत इतनी वीक हो गई है, पर फिर भी हम यही करेंगे।
They have to continue the traditional profession, और अपना ये इनको पुराना ट्रेडिशनल प्रोफेशन कैरी ऑन करना पड़ेगा। Further the society has formed a harsh circle around them, और सोसाइटी ने एक सर्कल इनके आसपास ऐसा बना लिया है जिसमें से ये सारे बैंगल मेकर्स फंस गए और निकल नहीं पा रहे हैं। और वो, वो सर्कल किसका है? Money lenders, middle man, policeman, law keepers, officers, politicians, ये सब मिलके क्या है, इनको, इनका इस्तेमाल करते हैं और इनको, अ, चाहते हैं कि ये बैंगल मेकिंग की इंडस्ट्री में करते रहें और इनको बेनिफिट मिलता रहे। तो बेसिकली ये बड़े-बड़े जो लोग हैं ये चाहते ही नहीं कि ये गरीबी से बाहर निकले और, और कोई काम करे, क्योंकि इन बड़े लोगों का फायदा इन लोगों से निकलता है। All together form a barrier around them and tie them in the grip of poverty. They cannot escape from it. और इस वजह से ये गरीब लोग जो हैं इस सर्कल में, इस स्पाइरल सर्कल में जिसमें मनी लेंडर्स, पॉलिटिशियंस, पुलिस सब लोग इन्वॉल्व हैं, इतना इन लोगों को परेशान किया हुआ है कि ये लोग फंस गए हैं और इस सर्कल में से, इस जिस जो, जो इनको मतलब ग्रिप करके रखा है, जिस सर्कल ने इनको जड़ से पकड़ के रखा है, इसमें से ये लोग बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। Fifth question, how in your opinion can Mukesh realise his dream? तो आपको कैसे लगता है आपके ओपिनियन में कि मुकेश अपना ड्रीम रियलाइज कर पाएगा, यानी पूरा कर पाएगा एक कार मैकेनिक बनने का? तो Mukesh dare to dream and wanted to become a motor mechanic. तो मुकेश ने हिम्मत करके ड्रीम किया, एक सपना देखा है कि उसको मोटर मैकेनिक बनना है, क्योंकि उसकी फैमिली बैंगल मेकर्स से है, बैंगल मेकिंग के बिजनेस में है और वो लोग कोई और सपना नहीं देखते। He wanted to drive cars, उसको कार ड्राइविंग भी करना है। He took the initial step by aspiring to do something different from the family business. तो उसने एक पहला कदम लिया है इस ड्रीम को देखते हुए कि मैं एक बैंगल मेकिंग के बिजनेस नहीं करना चाहता, मैं एक कार मैकेनिक के बिजनेस में जाना चाहता हूँ। I think that Mukesh can realise his dream with determination and hard work. तो मुझे ऐसा लगता है कि मुकेश बहुत डिटर्मिन्ड है और बहुत हार्ड वर्किंग, अ, नेचर का पर्सन है और वो डेफिनेटली अपने ड्रीम को एक दिन फुलफिल ज़रूर करेगा, क्योंकि उसमें कुछ करने की इच्छा है और ताकत है। Next question, why should child labour be eliminated and how? जो चाइल्ड लेबर है, जो बाल मजदूरी है हमारे देश में, इसको एलिमिनेट करना पड़ेगा और क्यों करना पड़ेगा और कैसे करना पड़ेगा? क्यों? क्योंकि बच्चों की जिंदगियां खत्म हो रही है तो एलिमिनेट तो करना ही पड़ेगा, पर कैसे करें, पर क्यों करें और कैसे करें, ये हमको बताना है। तो forcing a child to work is a crime. हमारे देश में अगर आप किसी बच्चे को ज़बरदस्ती काम करा रहे हो जो 14 ईयर्स से एज का से कम है तो वो क्राइम है, यानी कि ये एक गुनाह है। This is so in order to prevent exploitation of children. और हमको चाइल्ड लेबर क्यों हटाना है हमारी सोसाइटी से? ताकि बच्चों का एक्सप्लॉयटेशन ना हो, यानी कि उनका गलत तरीके से इस्तेमाल ना करे कोई।
If forced to work, children can not enjoy their childhood. अगर आप उनको ज़बरदस्ती बाल मजदूरी में लगा दोगे तो वो अपना बचपना खो देंगे, जिस उम्र में उन्हें खेलना कूदना पढ़ना चाहिए वो सब खत्म हो जाएगा। They can not get proper education और उनको प्रॉपर एजुकेशन भी नहीं मिलेगी। Also when they are forced into hazardous work they get ailments at young age. अगर किसी खतरनाक काम में आप किसी बच्चों को लगा रहे हो तो उनकी लाइफ भी रिस्क पे है और उनको ऐसी बीमारियां आ जाएंगी यंग एज में जो जो शायद उनकी डेथ तक उनको ले जाए। This destroys their future और उनका फ्यूचर, उनका भविष्य खराब हो जाएगा। Their parents overlook all these facts as they need money. और इन बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं वो ये सब चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि बच्चे काम करेंगे तो चार पैसे घर में और आएंगे। So the government has to become proactive and take measures. तो बच्चों के पेरेंट्स भी इस चीज़ पे ध्यान ध्यान नहीं दे रहे हैं तो गवर्नमेंट को इस चीज़ में प्रोएक्टिव बनना पड़ेगा, यानी बहुत एक्टिव बनना पड़ेगा, बहुत इनिशिएटिव्स लेने पड़ेंगे और अलग अलग मेजर्स और स्टेप्स स्टार्ट करने पड़ेंगे ताकि चाइल्ड लेबर जो है इंडिया से गायब हो जाए और इसके खिलाफ लॉज लगाए स्ट्रिक्टली, यानी कि कानून बनाए स्ट्रिक्टली, ताकि ना कोई किसी बच्चे को फोर्स कर पाए, ना कोई बच्चा चाइल्ड लेबर के काम में इन्वॉल्व हो पाए। So children, with this we come to an end of this session. I hope आपको summary और क्वेश्चन एंड आंसर्स बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। और अगर आपको मेरा वीडियो नहीं मिल रहा है यूट्यूब पे तो आपको एक सिर्फ छोटा सा स्टेप या एक छोटा सा प्रोसीजर करना है जिससे आप मेरे वीडियोस को देख सकते हैं। तो आप कैसे करेंगे, आपको सिर्फ गूगल पे जाना है और magnet brains डॉट कॉम हमारी वेबसाइट का नाम डालना और जब आप डालेंगे तो इस तरीके का जो पोर्टल है वेबसाइट का आपके सामने आ जाएगा, जिसमें अलग अलग क्लासेस दिए हैं, class twelfth, eleven, tenth, ninth, eighth and so on. For example आपको क्लास इलेवेंथ के इंग्लिश के वीडियोस देखने तो आप क्लास इलेवेंथ पे क्लिक करेंगे। जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपके सामने पेज आ जाएगा जहाँ पे क्लास इलेवेंथ में पढ़ाने वाले सारे टीचर्स और वो क्या-क्या सब्जेक्ट लेते हैं उनकी पूरी डिटेल्स आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको क्लास इलेवेंथ का इंग्लिश देखना है जो कि मैं लेती हूँ, आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लास इलेवेंथ में मेरे पढ़ाए हुए सारे वीडियो लेक्चर्स की लिस्ट आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल मुझे अगर हॉर्नबिल बुक के चैप्टर वन का फर्स्ट देखना है, फर्स्ट इंट्रोडक्शन देखना है, the portrait of a lady, तो मैं इस पर क्लिक करूंगी एंड इस तरीके से मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल रहा है तो किस तरीके से आप गूगल पे जाके डायरेक्ट वेबसाइट से भी हमारा वीडियो देख सकते हैं। सो चिल्ड्रन, तब तक लिए bye bye and take care.